सतनाव वाहिगुरू 22 देसंबर 1606 इस्वी विच गोबिंद राइजी दा जनम पठने शेहर होया गुरू तेक बहादर जी उस समे पारत दे परचारक दोरे ते सन ताके दब्बी ते सैमी हुई जनतानो जुलूम दे बंदन तोडन दी प्रेर सकन गोबिंद राइजी दे पहले चार साल पठना विची बीते उस उप्रंथ आप पिता गुरू नाल अनंदपुर आगे मुन्शी साहेब चंद गुरू कारदे गरंथी सन सवा मिलन उपर उब बच्चयानो गुरू कारविच गुरूमुखी पढ़न दी सेवावी कर दे सन साहेब जादे गोबिंद राइजी पढ़न विच बहुत होशे आरसन साहेब जादे नू फार्सी पढ़न ली मुन्शी पीर महमद काजी नू लगाया गया संस्कृत हिंदी ते ब्रज पाशा उना पंड़त करपा रंध दतपासों पढ़िया इस तरह गोबिंद राइजी गुर्मुखी फार्सी संस्कृत अते हिंदी दे चोटी दे विदवाना विच्चों एक होगी गुरु तेक बहादर जी ने तरम दी अजादी दी रख्या वास्ते दिल्ली विची शहादत देन तो पहला गोबिंद राइजी नू योग जानके गुर्गदी दी जिम्मेवारी दिटी औरंग जेब दे डर दे मारे शीया ते सूफी विदवान वी अनंद पुर पुजन लगे पाई नंद लाल नो भी बहादर शाने गुरु जी पास पेज दिता जदो औरंग जेब ने नंद लाल नो मुसल्मान बनाई जानदा हुकम कीता इस तरह गुरु जी पास विंजा कभी होगे गुर्णानक दे कार विच कीरता नो परदान मन्या गया है औरंग जेब सुन्नी मुसल्मान सी संगीत उस दी शरादे खिलाफ सी औरंग जेब ने अपने राज विच संगीत दा गौना बंद कार दिता संगीत दे कला कारा अनंदपुरा डेरे लाए जित्थे उन्ना दी विद्यानू संमान प्राक्त सी गुरु गोबिन सिंग जी आप मरदंग जोडी ते सरंदा बहुत सोना वजानते संग उन्ना ने सिखा विच बीरस पैदा करनली कवियां पासों वारा लखमाईया पूजा ते पाठा नल परे हुए हन जिन्ना दी सिख्या पोली पाली जन्ता नू अंध विश्वासी ते ड्रकल बनांदी है अनंदपुर उना दिना विच एक विद्या के इंदर बान गया जेड़ा सिख गुरु दे दर्शना लियोंदा उसनू गुर्मुखी सिख्य बिन वापस ना जान दिता जन्दा उसनू बानी कंट करवाई जन्दी जान लगए नू एक बानी दी किताब दिते जन्दी। सिchte वापस बेड़ाके अपने रिष्टेदारा ते होर मिलन वाले दोस्तान बानी कंट करवाई दा ते अनंदपुर पुझके गुर्मुखी सिख्य प्रेयर ना करगा। गुरु गुबिन सिंग जिदे मुडले जीवन तो असी सिख्या कि गुरु सहब ने ना केवल आप बल्कि अपने सिख्खां वेच भी सरव पकी ज्यान हासिल करनते जोर दिता। ताकि गुरु के सिख्ख समाज दे हर खेतर विच किसे तो पिछे ना रहें। पर गुरुमुखी उत्ते सब तो ज्यादा ख्याल देता गया। ताकि हर सिख्ख गुरुबानी आप पाड़ते समझ सकें। पर आज सिख्ख परवारां विच बड़ा कातक चलन देख्या जा रह पर मा बोली जे उना नू करों ही सिख्ख नू नहीं मिलेगी ते बच्चे पंजाबी हों ते कदे मान मुसूस नहीं करनगे। ब्राम्ना ने ता जान भुझ के संस्कृत ती सिख्ख विद्या आम लुकाई तक नहीं पहुंचन दिती ताकि तार्मक ग्रंथा दे ग्यान तो ओ वंजे रहन पर अपने बच्चे नू गुर्मुखी ना सिखाके उना नू गुर्बानी तो वंजे रखन दे जिम्मेवार मापयों आप होंगे। क्यो मला मलन दे सुार्थ दिखातर आपस विच ना लडन। वे साखी दे मेले समें गुरु जी पहाडी राजया नू समत देन ली रवालसर गे। रवालसर हिंदूआ दा परसद तीरत है। ए रियासत मंडी विच पहाड दी सिकंदर तारा दा एक तलाब है। तलाब दे कं दुरुपूरब विच सरमोर नादी रियासत है। जिस दी राजतानी नाहन सी। एथे मेदनी परकाश नादा राजा राज करदा सी। सरमोर दी पूरबी सरहद उत्ते जमना नगधी बगदी है। जमना दे परले पास से रियासत गड़वाल है जित्थे फतेशा राज सी इनना दोना राजियां विच इट खड़का लगया रेंदा सी फतेशा ने सरमोर दा कुछ इलाका मल लेा सी जदो इस दी ती दी कुडमाई कहलूर दे राजे पींचंद दे पुतर नाल हो गई ता एह होर मचर गया जदो मेधनी परकाश नू एह पता लगा कि गुरू गु जोता करां दी करपालता करन ताके नित दी कलाय मुख जावे सत्गुरु जी अक्तूबर 1684 विच अननन्दपूर तो नाहनली चल पै जेडे विदवान कभी अननन्दपूर आटके सन उनना नूवी नाल लेलिया लग पग पांचसो शस्तर तारी सिंगादा जथा वी अपन नाल तोर लिया अनन्दपूर तो कीरतपूर, रोपड, खरड, मनी माजरा, रामगड, रायपुर्रानी, पूरेवाल, टोका, आद धावाते होंदे होए सन 1685 अरंब विच नाहन पुझे नाहन पुझ के सत्गुरा ने अपने असर रसूख नाल राजा फतेशा ते मेदनी परकाश विच सुला करवा देती फतेशा ने मेदनी परकाश ता खोया होया इलाका वापस कर देता जबना किनारे रमनीक अते रन निती दी दिरिष्टीतों सुचज्जा अस्थान देख के आप जी ने सन 1685 विच पहला कुझ मकान बनवाए ते पिछों उसनों किले दी शकल दे दिती सत्कुरा दे आन पाव पैर रखन दी याद विच इस था दा नाम पॉंटा सहेब रख्या गया गुर्दवारा सहेब विच जित्थे रोज दो वेले सतसंग हुंदा सी उत्थे जंता दियां रगा विच जोश परनली सत्गुरुजी कवी दरबारवी करवां दे सन एथे शांत वातावरन विच कवीया ने अनेक प्राचीन गरंथा दा उल्था किता अते बीर रसी काव रच्या जित्थे एक पासे सत्गुरुजी गुर्बानी द्वारा सिखा दे मना नू तकड़ा कर रहे सन अते कवीया दिया रच्णावा द्वारा उनना अंदर बीर रस पार रहे सन उत्थे सिखा नू बीरता दे कारणामे करंदे योग बनाऊन दी रोज शिकार के डन लईवी जान दे सन गुरुजी अते सिंगा ने जंगली जानवरा दा चुन-चुन के शिकार किता शेर, चीते, बग्यार, रिच, सूर, अते नील गाया आदिक बना विचो निकल के लोका नू अते उनना दा माल नंगर चुक के ले जान दे सन जहे मास खोरे जानवरा दे शिकार कारण आम लोका नू भी सुख दा सा आया जदों गुरुजी सिंगा समेथ शिकारते चड़ दे ता रंजीत नगाडे वजाए जानदे जिनना दियां गुंजां दूर दूर तक सुनाई दें दियां चूल दे निशान अते नगाडा सुतंतर राजदे चिन गिने जानदे हन पहाडी राजेतां पहला ही खिजे हुए सन नगाडेयां दियां गुंजां सुन सुन के ओ इर्खा दी आग विच होर सडन लग पैंदे पॉंटा सहेब ही सत जनवरी सन 1687 गुरु गुबिन सिंग जी दे पहले सपुतर बबा अजीद सिंग जी दा जनम माता सुन्दरी जी दे कुखों होया असी विख्या की गुरु गुबिन सिंग जी ने हर समय एही चाहया की पहाडी राजे अपने स्वार्थ वस्ते आपस विच लडन दी बजाए शांती नाल रहन अते आम लुकाई दी सेवा करन शिकार खेडन अते रंजीत नगाडे नाल आम जनता विच अजादी दी लोज गई पर कुझ लोग जदो उन्ना नो किसे एक देश नाल जोड के वड़ा देश पगत साबद करन दी कोशिश कर दे हन ते एक कोई गुरु सहेब दी वड़ियाई नही गुरु सहेब एक अकाल पुरक दे पगत सन किसे देश दे नहीं अते उन्ना दा संदेश सारी मनुकता वस्ते संजा है हाँ अगर गुरुआं दे दसे रस्ते दे चलिया जावे ते देश दा पला जरूर हो सकदा है गुरु जी दे दिनो दिन वद रहे तेज परताप तों पहाडी राजे बहुत द दुखी सन कहलूर दा राजा पीन चंद ता सब तों वद उखा हो रहा सी ए राजे अपने आप नू बरमनाते सरप्रस्त अते सनातनी तरम दे राखे अखवां दे सन उन्ना नू दसम पिता जीदा जात रहत परचार लंगर नगाडा किले अते चंडा चुबदा सी कुझ चड़के बकी राजे इस पाल विच सन कि गुरुजी दी हेठी किती जाए अते उन्ना तों इन मनवाई जाए जिनना दिना विच गुरुजी पॉंटे रह रहे सन उन्नी दिनी ही पीमचंद दे लड़के अज मेर चंदा व्या नेड़े आ गया जांज गडवाल दे राजे फते शादे कारजानी सी पीमचंद ने जांज नू पॉंटा सहब्तो लंगाउं दी आगया मंगी उस दी चाल सी की पॉंटा सहब्तो लंगन वेले नगर उजाड दिता जाए गुरुजी ने जांज नू उत्थो लंगन दी इजाजत ना दिती हां लाड़े अते उस्ते गुरु कारदा प्रेमी सी ओ पॉंटा साव विच कई वार गुरु दिर्बार विच हाजरी पर चुका सी व्यादे समय ते सत्गुरु जी ने कुझ चोनवे सूर्बीर सिखादी राखे विच देयाराम प्रोहित अते दिवान नंद चंद आदिक सिध की सिखादे हत कीमती तंबोल पेज दिता राजा फतेशा ने आए सिखानू सतकार नाल नगर तों बाहर चंगा था टिकाना दिता जद राजियानू कीमती सुगाता दा पता लगा ता ओ साड़ बल गे पीमचंद ने अपने कुडम फतेशानू के हा की गुरू गुबिन सिंग मेरा वैरी है उस नाल तेरी मितरता मनू पसंद ने उन्नादा पेजिया तंबोल असा सुला सफाई नाल नहीं लेना सगो लुटना है फतेशाने समझाओं दे यतनता बड़े कीते पर पम्मा प्रोहित किते तेश जान देन्दा से आखर जदों पीमचंद ने वियाही नूनों भी छट जानता डरावा दिता फतेशा भी गुरू जीदा पेजिया तंबोल लुटनली राजी हो गया दिवान नंद चंद आदिक सिखा नो भी राजया दी खोटी मत दी सू मिल गई अते ओ उस से समय पॉंटा सहब वल चल पे पीमचंद दे आदमिया ने हमला किता पर सिखा ने ऐसे करारे हाथ विखाए कि पहाड़ी ये मसा जान बचाके नसे पॉंटा सहब पुझ के उनना सिखा ने गुरू जीनू सारी गल दसी उद्धर फते शादी तीदा व्या हो जान उपरंथ सारे पहाड़ी राजिया ने जिनना विच विशेश करके चंबा, सुकेत, मंडी, जसवाल, हंडूर, पंबोर, कुटलोड, नूरपूर, किष्टवार, नदान, कहलूर, गडवाल, डडवाल, चंदोर, उग्गेसन इकट किता अते ए मता पकाके गुरू जीनू पेजिया की ओ इन मानलान राजिया ने इस पांत दी इक चिठीवी गुरू गुबिन सिंग्जनू लिख पेजी असाहून तक आपनू कुछ कहना ठीक नहीं समझया क्योंकि तुसी गुरू जीदी गद्दी ते बिराजमान हो पर तुसा सब तोर तरीके बदल दिते हन ते साटे ली होर सैना मुश्कल हो गया है जे तुसी सुखी वसना चौन्दे हो ता वफादर परजादी तरा रहो पिछले कमा दी खिमा मंगो ते अगों हुकम पालंदा परन करो जे ऐसा नहीं करना ता अनंधपूर छट जाओ जे था चड़न दी तियार नहीं ता जंग करके छुड़वा ली जावेगी इस पत्तर दे उत्तर विच गुरु जी ने पहाड़िया नू लिखिया मैं किसे दी था विच नहीं रेंदा पिता गुरु तेक बहादर जी ने मुल देके खृदी है मैं किसे दी परजा नहीं जंग दियां तम्कियां फजूल हन जे तो हनू जंग दा बोता ही शोंक है ता असी वी जंग ली तियार हन सारे हलात नू तियानविच रख दिया होया सत्गुरु जी ने जंग ली तियारियां अरंब कर दितिया रन नितीनों मुख रख दिया होया उनना ने पॉंटा सहब तों छे को मील बहर पंगानी दा मदान जाम लिया पंगानी जहना तों उरले पासे है लग पग पंचसो उदासी साद भी पॉंटा सहब विच टिके होय सन ओ सादू निरी तरम चर्चा करनी अते तरम उपदेश देना ही जान दे सन जदो उनना ने जंग दियां तियारियां विखियां सुनियां उस सहम गए अते उत्थों खिसकने शुरू हो गए रतो रात सारे उदासी पॉंटा सहब तों चले गए केवल महंत करपाल दास ही टिके हरेहा महंत करपाल दास जिला लुदियाना दी तहसील जगराओं दे कस्पा हेरा दा रहन वाला सी राजा पीमचंद अते फते शादे वजीरा ने लालच देके उनना फोजी पठाना नू अपने नाल रला लया जिनना नू पीर बुद्धु शाजी ने अपनी सिफारिश दे सद्गुरा पास नोकर रखाया सी चार सो पठाना दी बेवफाई दी खबर तुरंत पीर बुद्धु शाजी नू जाप पहुंची पीर जी अपने चारे पुत्तर दो प्रा अते सत सो मरीद लेके मचे जंग विच पंगानी पुझ गे आखर पहाड़ियां दा टिडी दल पंगानी दे मदान विच आ पुझ जा पहाड़ी राजे दस हजार दी फोज लेके आए 15 अप्रेल 1687 नू दोहां फोजां दा टाक रा होया सिख जथेयां दी अगवाई गुरु जी दी पुआ बीबी वीरो जी दे पंजे सुपुत्तर पाई संगोशा जीतमल मुरी चंद गुलाब राय अते गंगा राम का रहे सन गुरु जी दे मामा करपाल चंद जी ने वी जंग विच हिस्सा लेया दिवान नंद चंद प्रोहत दिया राम अते होर अनेका सिख गब्रु अपने गुरु पातशादे चर्नापों कुर्बान होन दी अकठे हो गए सन राजा मेधनी परकाश ने अपने चोनवे सिपाही गुरु जी दी फोज विच पेज दिते सन इंज सिख फोज दे गिंती दो हजारतों उपर हो गए सी ओ सिख भी जिनना ने कदी शस्तर अब्यास नहीं से किता इस लड़ाई विच कुद पे महंत करपाल दास उदासी मोटा सोटा चुकी मदानविच आग जिया इस सोटे नाल ही उसने हयात खांदा सिर फे दिता संगो शा ने तलवार दे इको वार नाल नजाबत खांदा सिर ताड़तों अलग कर दिता जंग दे समय ही कांची दा एक तर खांद सिख पाई रमा लकड़ दिया दो तोपा गड़े उते लद के लैप उंचिया इनना तोपा दे वरतन नाल ही पहाड़ियां वेच बड़ी कबरहाट मची सद्गुरा ने आप कमान संबाली अते तीरा दी वर्खा करन लगे उनना दा जंग वेच हिसा लैना ही सी की पहाड़ियां नू पाजड़ा पैगीया गुरू जी अते होर सिखा दे कैरी हमले दी ताब ना चल देया होयां फतेशा मदुकर डड़वालिया अते जसवालिया दर्या पार करके नस गे नजाबत खान ते संगोशा आपस विच पिड़ पै नजाबत खान ने ऐसा वार किता की संगोशा डिग पै पर शहीद हुंदे हुंदे उन्हा ने भी ऐसा वार किता की नजाबत खान भी उत्थे ही टेरी हो गया हरी चंद हंडूरिया कमान चुकी सदगुरादे समने आ गया उग कमाल दा निशान ची सी उसने गुरु जी नू निशाना बना के तीर चलाने अरंब कर देटे उसता पहला तीर गुरु जी दे कोडे नू लगदा दूजा गुरु जी दे कन नू छूंदा होया निकल गया अते तीजा लक उते बदी पेटी ते आवज़ा पेटी चीर के तुनी तक पहुँच गया ममूली जहा जखम होया फिर सत्गुरा ने हरी चंददा निशाना बन के तीर चलाया इको तीर नाल ही उड़िग पया अते उसते स्वास निकल गए हरी चंददा मरना ही सी की सारे पहाड़िये मेदान छटके नस गए सत्गुरु जी अते सिखा द दे दो पुत्तर अते एक परावी शहीद होये इस जितनाल सिखा दे होसले बुलंद होगे अते ओ आनवलियां जंगा वस्ते भी त्यार होगे इस जंगदा पहला कारन ता पहाड़ी राजियां दी इरखासी सिखी लहर दुआरा ऊच नीच नू खतम करना चूत छात नू मिटोना पते जात पात खतम करन ली वरन वन विरुद जहाद खड़ा करन नू ब्रह्मन सनातन तर्म नी खतरा समझ देसन सिखी ने देवी देवतियां दी पूजा मूर्ती पूजा यग करोने पुजारियां नू दान देना तीर्थ शातरा करन वर्त रखन आद दा कोर विरोध किता सी एगल ब्रह्मन वर्ग दे हितविच नहीं सी सो इन्ना ने सिखी दी लहर नू दबाउन दे इरादे नाल पहाडी राजया नू पड़काया उपरों उपरों पावे राजया नू एही किया कि गुरु जी फोजा दी सहायता नाल तोहाड़े इलाके मल लेंगे एग बड़ी अस्चरज वाली गल है कि जिनना ब्रह्मन दे कैन उते हिंदू तरम दी खातर 12-13 साल पहला गुरु तेक बहादर जी ने दिल्ली विच शहीदी दिती सी अज उन्ना ही ब्रह्मन दे सिखाए हुए अते हिंदू तरम नू मनन वाले राजे गुरु जीनू इन मनाउन दी फोजा लेके जंग दे मिदान विच आगे सन। ब्रह्मन वाद दे इस जात अब मानी किरदार तो सुचेत रहना चाईदा है इना दी हर समय एक कोशिश रेंदी है कि सिखी नू हिंदू मतदा हिस्सा दस के सिख तरम दी न्यारी हस्ती नू खतम किता जावे पर जदों इपने मनसूबियां विच सफल नहीं हो पांदे तां 1984 वांग गुरु तेक बहादर सहब जीदे शहीदी इस्थान गुरदवारा सीस गंज ते रकाब गंज ते हमला करंतों भी गुरेज नहीं कर दे। गुरु जी पास पॉंटे पुझे जिवें ओस समय दे राजे महराजे अपनी शाही ठाठ नल पालकियां ते नोकरा चाकरा नल निकले अगर देसा। गुरु जी दे दर्शन करन उपर पीर जी नो ओशांती पराथ होई जिड़ी उन्ना नो तर्मी पुस्तका या पजन बंदगी ना दे सकी सी। गुरु जी नाल विचार वटंदरा करके उन्ना दे मन दे सारे शंके दूर होगे। वापस सडोरा जान समय उन्ना दे मन विच्चों तूंते मैधा पेद खतम होगया सी। पेली मिलनी पिच्चों ही पीर गुद्धु शादा गुरु जी पास आना जाना सदारन होगया सी। उन्ना नो आउनली पालकी दी लोड ना रही। उन्ना ने देख लिया कि गुरु जी दी लड़ाई किसे राज लई नहीं सिरफ जुलम दे खिलाफ है जड़ा ग्रीव ज वेब दी फोज विच्चों शिया हों देना ते कड़या गया सी। पहाडी राजियां पंगानी दा युद शुरू करन तो पहला पांच सो पठाना विच्चों लालच देके चार सो पठान अपने नाल गंड ले। पठाना दी इस कर्तूत दा पीर बुदु शान पता चलया ता उन्हानों बहुत अफसोस होया। वो अपने साथ सो मुरीद चार पुतर ते दो परावानों नाल लेके गुरू जी दी मदद लिप पुज गे। पंगानी विच कोर युद होया। इस युद विच उन्हान दे दो पुतर शहीदियां परात कर गे। युद विच सो विदाईगी लैन लियाए। पीर जी नूँ गुरू जी ने पुछया। पीर जी आपने इस युद विच साड़ी बहुत मदद किती है। आप दी कोई खास मंग होवे ता जरूर दसो। ओस समय गुरू जी केसा विच कंगा कर रहे से। पीर जी ने कहा। गुरू जी आ अपकेसा समेथ कंगा पीर बुद्धु शानों बक्ष देता। औरंग जी ने जनों पता चलिया कि पीर जी ने गुरू जी दी पंगानी युद विच मदद किती सी ता उस ने उस्मान खान नों फोज देके सडोरा पे जिया। उस्मान खान ने पीर जी नूं गृफदार क वकीर पीर बुद्धु शाजी ने गुरु गुबिंज सिंजी दे मदद ली अपने मुरीदां ते पुतरा समेत वड़ा योगदान पाया। पर आज कुछ फिरका परस्त लोग ये चूटा परचार बड़े जोर शोर नल कर रहे ने कि गुरु गुबिंज सिंजी ने मुसल्मान तरम खिलाफ हिंदू तरम ने बचाओं ली जंगा लड़ियां। जदकी हिंदू पहाडी राजया ने गुरु गुबिंज सिंजी दे खिलाफ हर लड़ाई विच बहुत तरोक माया। गुरु जी किसे तरम दे खिलाफ नई सन। उन्ना ने मुनुक्थी हकाँ दी राखी वास्ते जंगा लड़ियां। जो समुच्ची मानता वास्ते प्रेरना स्रोत है। पाईक नईया जी पिंड सोद्रा जिला गुजरावाला दे रहन वाले सन। आप पहली वारी गुरु तेक बहादर जी दे दर्शना ली अनंद पुराई। गुरु जी दे दर्शन करन पिछों आपनू बहुत अनंद प्राप्थ होया। उस अनंद नू हर समय मानन ली आप गुरु कर विच ही रह पै। आपनू गुरु दे लंगर विच पानी दी सेवा संबाल दित्ती गी। पंगानी दा युद शुरू हों तो पहला गुरु गुरु गुबिंद राई जी ने आपनू जंग दे मैदान विच लोड़ वंदानू पानी पिलाँ दी सेवा बक्षी। पहाडी राजियां चार सो पठाना नू नाल मिलाके सिख्खा उपर हमला कर दित्ता। रन पूमी विच जिसनू प्यास लग दी ओ पाईक नया जी पास पुझ जन्दा। आप उसनू पानी पिला देंदे। हिंदू, मुसल्मान, सिख्ख ते पठान आप पासो पानी पीके ताजा दम होके फिर युद विच जुट जन्दे। सिख्खा ने जदो पाईक नया जीनू पठाना ते पहाडी राजियां दे सिपाईया नू पानी पिलोंदे तक क्या ताउं सहार न सके। सिख्खा सोचया पाईक नया जे दुशमन दे फटड़ा नू पानी ना पिलावे ताउं जरूर प्यास नाल दम तोड़ दें। सिखाने जाके गुरु जी पास शिकायत किती। सारी कहानी दसन पिछो और ना बेंती किती कि उसनु दुश्मन दे सपाईयानु पानी पलांतों रोक्या जावे। गुरु जी ने पाई कनईया नो बुला के पुछया पाई कि ए सच कह के तू वेरियां ते सपाईयानु पानी पला के सिखाना लडन लई फिर तियार कर देंदा हैं जिनना नो एजखमी ते फटर कर दे हं। पाइक नयायाने उतर देता, सचे पाद्शा मैनू ता कोई वेरी नजर नहीं अन्दा, सार्यां विच प्रमात्मा ही नजर अन्दा है मैं किस नू पानी पिलावा ते फ़र किस नू जौब देवा मेरे पास जड़ावी लोडवंद पानी दी मंग करदा है मैं उसनू पानी पिला देंदा है आपने ही मैंनू इस युद विच लोडवंदानू पानी पिलांदी सेवा सोंपी है गुरु जी पाई कनया जी दा उत्तर सुनके बहुत परसन होई गुरु जी ने अपने पासों पाई कनया जीनू मलंपटी फड़ांदे होए के हा पाई अगे ली तुसी पानी दी सेवा दे नाल नाल फटना दी मलंपटी दा काम भी करना इस काम ली अपने नाल कुझ होर सिखानू भी ले लोगो ते जथा त्यार कर लो तुसी उस जथे दे मुखिय होगे पाईक नया जीने उस तरह ही किता सिखा दा एक जथा त्यार कर लिया ए सब तो पहली रेड क्रॉस दी सेवा दा अरल सी उस तो पिछों जख्मिया ते लोडवंदा दी देख पाल करन वाले जथे अपने आपनों सेवा पंथी अख्वान लगे गुरू गोबिंदराई जी दिया नजरा विच कोई वेरी जब बिगाना नहीं सी सारे उस मालक दे पैदा किते होई सान उना दी लड़ाई सिरफ गरीबा उपर होंदे अत्याचार नों रोकन ले सी इस साकी रही असी समझिया कि जित्थे सिख ने जुल्म दे खिलाफ डटके खड़े होना है उत्थे ही लूडवंदा दी सेवा बगेर किसे वैर विरोध दे करनी है पंगानी दे जंग विच थोड़े जहे सिखा ने पहाडी राजियां दी मिलवी फोज नों लक तोडवी हार दिती सी इस नाल जित्थे सिखा दे होसले बुलंद होए उत्थे पहाडी राजियां नों वी विश्वास हो गया कि ओ मुसल्मान हाकमा दी सहाइता दे बिना गुरू गुबिन सिंग जी नल टक्कर नहीं ले सकदे पंगानी दा युद जित्तन दे कुझ समा मगरों दसं पिता जी पॉंटा साब तो अनंद पुर्णू तोर पै अते सडोरे हुंदे होए लाहडपुर पुझे एथे आपने तेरा दिन डेरा किता हते शिकार दा शुगल मानिया एथो मानिक टाबरा ते राइपुर गये राइपुर दी राणी ने चंगी आउपगत किती ते हत्थी परशाद शकाया फिर तोड़ा नाड़ा आद पिंडा तो होंदे होए आप टकोली पुझे इन जगा हुन जिरपपुर विच आंदी है उत्थे पानी दी तंगी सी आपने बॉली लगवाई फिर कोटला निहंग आए एथोंदे पठाना ने प्रेम नाल सेवा किती गुरु जी ने उना नो इक तलवार बक्षी जेडी उना ते उना दी उलाद ने बड़े सतकार नाल साम के रखी कोटला तों रुपड कनोली बुंगा हुन्दे होई कीरतपुर आए कीरतपुरों अनंदपुर सहिब अक्तूबर 1787 विच पुझे सत्कुरु जी अनंदपुर लगपग तेन साला मगरों परते सन इस समय विच अनंदपुर बेरोन का जिहा हो गया सी गुरु गुबिन सिंग जी दे मुड आउन नाल अनंदपुर विच एक वार फेर चहल पहल हुई नवे मकाना दी उसारी हुई ते वसों विच वदा हुया सत्कुरु जी दी लम्मी नदर ने वेख लेया सी की हुन जांग दा मिदान अनंदपुर ही बनना है अनंदपुर शहर नो होन वाले हमलेया दी मार तो बचाउन दी सत्कुरा ने सतलुज नदी दे किनारे निर्मोगड होलगड अते लोगड किले बनाए चरन गंगा दे किनारे फते गड़ अते उस तो कुझ दूर केस गड़ अते फिर सब तो उच्ची था उते अनंदगड नाम दे किले बनाए अनंदपुर विच हत्यार बनाऊंदा कार खानाता पहला ही ला देता सी हुन उस विच फिर जोर शोर नल कम शुरू हो गया बंदूका अते तोपा पारी गिंती विच बनाईया गिया किलें दी उसारी इस टांगनल किती गई सी कि वेरी दियां फोजां अनंदपुर पुझ ना सकन एक तो बाद दूजा किला वेरी नू रुकन ली खलोता सी पहला सतलुज ते फिर चरन गंगा पार करना किसे फोज ली मुश्कल परया काम सी सिखां विच आतम विश्वास परनली गुरू सहब ने होला मला शुरू किता दरसल होली पारत दा मूसमे त्युहार है इस दे तिन नाम हन होली होलका अते होला का बसंत रुद तो पहला पतजड विच कुझ उदासी जही दा परबाव प्यार रेंदा है बसंत दी खिडी बहार विच पशु पंची अते मनुख सबना दे चित खिड जान दे हन एक दुझे उत्ते रंग सुट के लोकी ए त्युहार मना दे हन इस त्युहार दियां रंग रलियां वद दियां वद दियां विकार अते गंद वाल रूची फढड गयां रंगा अते गंद नाल लिबडे होई मनुख होली वाले दिन पूत्रियां दी तरह लग दे हन कई तां श्रबां पीके डंगो डंगी वी हो जन दे हन होली नू हिंदुआं दा तिहार वी आख्या जन दा है एक पुरानिक कथा अनुसार प्रलाद पगत दी पूवा टूंडां जिसनों होली का भी कहा जन दा है शिवदे वरदान करके अग विच पसम नहीं सी हो सक दी हर नाकश ने प्रलाद नू होली का दी गुदे विच बठाके लकडियां दे टेर नू अग लाद दी पर मातमा दी करपा नल पर लाद तां बच गया पर होली का सड़ गई हिंदू फगन महीं ने दी पूरन माशी वले दिन दुष्ट आतमा होली का दी चिता दी नकल बनाके साड़ दे हन अते उस दी सुआ उड़ां दे हन गुरू गुबिंज सिंग शिंग ने सिखानू होली मनाऊं तो मना कर दिता अते होली दी था होला मला मनाऊं दी रीत चलाई होला दे अर्थ안 हमला अते महला दे अर्थान हमले दी था सत्गुरा ने ए रीत सिखा विच बी रस परनली ते उना नू शस्तर अते युद विद्या विच निपुन बनाउनली चलाई सी आप होले मले वाले दिन मुखी सिंगा दी सरदारी विच सिंगा दे दो दाल बना के एक खास जगा ते कबजा करनली आख दे सन सत्गुरु जी आप सिंगा दे फोजी करतब देखते सन अते जेतू दालनू सिरुपा बख्षते सन अनंदपुर सहब विच आजवी होला मला बड़े उत्षा अते जोशनाल मनाया जन्दा है असी वेख्या की गुरु साहब ने हुली वरगे नकरातमक तुहार हुला मलाविच बडल के चड़दी कलादा परतीक बना देता अनी बेमिसाल विचारता रादे हुंदेयां सिखान कालपनिक ते मितहासिक कहानियां ते टिके तिहार जमें हुली वरखडी करवा चोथ नो बिलकुल नहीं मनना चाहिदा औरंग जेब ने पंजाब दे मुगल हाकमा नो लिखिया कि वो पहाडी राजियां को लो मालिया टेक्स दत तानमाल उगरा के पिजवान जो कि पहाडी राजियां ने कई सालां तो नहीं सिदिता शहजादा आजम ने कश्मीर दे गुवर्नर इबराहिम नो लिखिया कि वो इस कम विच उस दी सहायता करे इंज पहाडी राजियां उत्ते बिपता आ बनी उनना बथेरा केहा कि गुरु गुबिन सिंग जिना लड़ाई समे बहुता खर्चा हो गया है इसलही मालिया तारना मुश्कल है पर दुहां सूबेदाराने उनना दी एक न सुनी निराश्ता दी हालत विच उनना गुरु गुबिन सिंग जिनाल सुला करन दी सोची बिपता विच फसे होई पहाडी राजे दशमेश जीदी शरन विच आए सद्गुरा ने पहाडी राजे नो ओरं जेब दे जाल विचो कड़न दे ख्याल नाल उनना दी सहाइता करना मान लिया कश्मीर दे गुवर्नर इबराहिम ने मिया खान नो फोचा दे के मालिया अगुराहन दी जमू पेजिया मिया खान आप जमू दे इलाके विच जतन करदा रहा ते ओथों उसने अपने एक सरदार अलफ खान नो कांगडे पेजिया कांगडे दे करपाल चंद ने सला दिती कि जे पहला कहलूर दे राजे पींचंद तो मालिया उगरा लिया जावे ता बाकी राजे आपे ही दे देंगे सो दो में करपाल चंद ते अलफ खान चल के कहलूर वलवदे अते नदोन जाके डेरा लाया एत्थों दर्या पार करके पींचंद दे इलाके विच आना सी पहाडी राजे पींचंद दे सरदारी हेट टाकरे ली तियार हो गए इना विच गुलेर दा कुपाल, जसवाल दा राम सिंग, पृत्वी चंद डड़वालिया, केसरी चंद जसवालिया, अते जसरोटे दा सुखदेव आदिक शामिल सन अलफ खान ने नदोन तो पींचंद नो मालिया तारन दा हुकम पेजिया तीन चंद ने मालिया तारन तो इनकार कर देता अते होर पहाड़ी राजया समेथ टाकरा करन ली नदोन कोल आप उजा कीते एकरार अनुसार, गुरु गुविन सिंग जी भी सिख फोजा समेथ आप उजे अलफ खान ने जदों गुरु गुविन सिंग जी ते पहाड़ी राजया दा एकट वेख्या ता ओ बहुत हैरान होया ओ ता समझदा सी कि पिछले साल हुई पंगानी दी लड़ाई कारन गुरु जी पहाड़ीया दा साथ नहीं देंगे करपाल चंद ता उजे ही कबराया प्यासी जंग अरम हो गई गुरु जी ने तीरा दी खूब वर्खा किती करपाल चंद का टोच ता पहला हले विच ही जख्मी हो गया ओ अलफ खान सामने गुरु जी दी अजमत अते शक्ती दी वडियाई करन लग पया सुन सुन के अलफ खान भी डर गया अते रात दे हनेरे विच दोवे नदोन चटके पच गये इंज गुरु पात्षा दी सहायता ना पहाडी राजे नदोन दा जुद जित गये उनना बहुत खुशिया मनाई है गुरु जी हफता पर उत्थे ही टिके रहे अते राजेया ने आदर सहत अनंद पूर जान दी विदाईगी दिती ए जंग सन 1688 दे नवंबर में ही ने विच होया नदोन दी जंग उपरंद कई साल अमा नाल गुजर गए किसे नाल कोई चडपना होई लहोर दे गुवर्नर भी जल्दी जल्दी बदल दे रहे हर एक गुवर्नर नो अपनी ही पई रेंदी सी उन्हा मालिया टेक्स की उगराना सी इस समय विच गुरु पाथशा जी ने सारे किले पक्के कर ले असी विख्या कि पंगानी दे युद विच पहाडी राजयां दी मकारी दे बावजूद गुरु गुवर्न सिंज ने उन्हा दा साथ देता इस तरह उन्हा ने मुगल सल्तनत नाल सिद्धी टक्कर ले ले क्योंकि गुरु सहाब दा मकसद बहुत वड़ा सी किसे वेर विरोतो निरलेब रहके लोकां दी गुलामी दे कारण मर चुकी जुमीर नो मुड़ जीवत करना इस वड़े मकसद दी प्राप्ती ले मुका परस्त राजया नो एक मुकाता मिलना चाहिदा ही सी सनातनी समाज विच वक वक जुरूरतां दी पूर्ती वास्ते वको वकरे देवते ते देवियां मित के उनना दी पूजा किती जंदी है जिवें वड़ी उमर ली मारकंडे दी पूजा संगीत सिद्धी ली सरस्वती दी पूजा ते बिमारी तो बचन ली शनी देवते दी पूजा ऐस तरह होर वी बहुत सारे देवी देवते मित रखे हन पुरानिक मे थे हास अनुसार राजे सूरज दे अठ पुतर सन सब तो छोटा शिनिचर सी ओ बड़ा काला बद शकल अते महा दलिदरी सी उसनु लोका ते कहर टॉन वाला देवता मन्या गिया है उस ती कुरोपी तो बचन ली लोक उस ती मूरती अगे ओही पे टावा रखे हन जो उन्नु जुंदियां जीवन निर्बाली मिल दियां सन जिमें तेल, संदूर ते लोहा शिरी गुरु गुबिन सिंग जी ने ए विखन ली कि सिखवी किदरे शनिचर दे जालेच फसेता नहीं पे एक कोत कर चया एक दिन आपने वेदवी शनिचर देवतेदा दान लैन वाला ब्रह्मन उसनू सद्दा कलिया ते अंदे शनी वार नू दर्बार विचों शनी देवतेदा दान लै जावे गुरु किया ब्यंत संक्ता नू त्यानविच रखके ब्रह्मन दान लैन ले खोतियां समेथ पुझ गया गुरु पात्षा ने सज्जे दर्बार विच दिवान नंद चंद जीनू केहा कि पंड़ित जीनू शनी देवतेदा दान देना है दिवान जीने संक्ता दे समने ही खोतियां उत्ते सारीयां वस्ता लदवाद दिया सत्गुरा पंड़ित नू एवी केहा कि हुन तां शनी देवता स्वल्ली नजर रखेगा दिवान विच बैठे हुई गुर्सिक ये सारी खेड नू बड़ी हरानी ना लवेख रहे सान कि थे तां गुरु पाथशा एक अकाल पुरह दी पूजा दा उपदेश दिन दे सान ते कि थे आज शनी देवते दी कुरोपी दूर करन लग पए हम सत्कुरा दे हुकमानों त्यान विच रख दियां जिवें किवें बैठे ही रहे जदों पंडित जी अपने खोतियानों भाक के तुर पे तां कई गुर्सिक भी हो ली हो ली उनना दे पिछे हो तुरे ते उसनों बाहर खेता विच जाके रिया उसको लों सारा समान खो लिया ओ एवी आखदा रहा कि एशनी देवतेदा दान है ते गुरु जी ने एशनी महराज दी कुरूपी तो बचन ली दिता है इसनों केवल ब्रह्मन ही हजम कर सकदा है गुर्सिक्खा ने सारियां वस्ता संबन तो बाद ब्रह्मन आख्या पंडित जी एथों पतरा वाचन दी महरबानी करो इस दान नू हजम करना असी चंगी तरह जान दे हा तुसी होरना दी तरह सानू मूरख नहीं बना सकदे ब्रह्मन विचारा मू लटकाई अपने कार पर्त गया गुर्षिखा ने सारा समान लंगर विच लेंदा मादी दाल पी के सरों दे तेल विच वड़े तल के वर्ता दिते अते लोहे दे कड़े बना के हथा विच पाले दूजे दिन सिखा ने ब्रह्मन तो समान खोहन दी सारी वार्ता गुरुजिनू कैस नाई सत्गुरु सुनके गद गद हो गए उन्ना किहा मनु ए वेख के बड़ी परसंता होई है कि गुर्षिख देवी देवतियां दी मनोत अते वेमा परमादे जालतों पुरी तरह अजाद हो चुके हन गुर्बानी ते गुरु सहब सानु बार बार समझान दे हन कि सिख ने एक अकाल पुरक्तों इलावा किसी देवी देवतियनों नहीं मनना पर कई गुर्दवारियां विच विखनों आया है कि शनी वार्दे दिन सिख अखवंदे लोक वी काले छोले चड़ांदे नजर आ जांदे हन इस साखी तो सेद लेके इस गुर्मत विरोधी करम काड़नों जल्द तो जल्द त्याग देना चहिदा है चोथे पात्षा शिर्गुरु रामदास्ची ने देश पारविच सिखी दे परचार सिख समाजनों गुरु कारना जोड़ी रखन अते संगतातों कार पेट एकठी करके गुरु दिरबार विच पहुंचान ले मसंद सिलसला अराम किता से ए सिलसला काफी समा बड़ी कामयापी नहल चलता रहा मसंद सिखी दा परचार भी कर देसं अते अपने उच्चे सुचे जीवन राही सिखी रहत दा नमूना भी पेश कर देसं वो अपनी कर्त कमाई विचों दसवंद कड़ देसन अते बाकी संक्तां दे दसवंद समेथ गुरु दर्बार वेच पहुंचान देसन जमेकी आम होंदा है माया अधिकार ते अक्तियार इंसान नू डिगन ते विगाडन दा कारण बन देहन समा पाके मसंद वी डिगने ते विगडने शुरू होगे गुरु दर्बार ली मिली माया ते समगरी नू ओ अपनी खातर वर्तन लगपे उनना दा आचरन वी विगड़ गया ते एबा मिच फास गे सदगुरां वल्लों बक्षी गई पदवीदा वो नजायस फैदा उठान लगपे ते अकड़ विच आके संग्तना प्रती बोल को बोल भी बोनन लगपे सान कई एन्ने एश प्रस्थोगे सान की तरमदी खातर दुख कष्ट सैने उनाली मोत बराबर सान एही लोक सान जिडे चौंदे सान की गुरु पात्षा जबर जुलम विरुद तलवार ना चुकन जंग युद ना लड़न सगों चुप चपीते दिन कटी जान इन्ना नहीं माता गुजरी जी नू कई वार के हासी की दसम पात्षा नू जंग जुद करन तो रुकन अते ए लोक जदो समा मिलदा अपने इन्ना विचारा नू सिखा विच परचारन दा यतनवी कर दे संगता पहला वी मसंदा दे पैड़े वतीरे दी शिकायत कर दियां रंदियां सन गुरू पात्षा ने इस सिल्सले नू बंद करन दा ही मन बना लिया आपने हुकम जारी किता कि सब मसंदा दियां मुश्का बन के उन्ना नू गुरू दिरबार वेच सोला सो अठानवे दी विसाखी समय हाजर किता जावे संगता ने एमें ही किता गुरू सहब ने संगता तो उन्ना दे इलाके दे मसंदा बारे जानकरी पराप्त करके उन्ना मसंदा नो योग सजामा दितीयां अते मसंद सिल्सला हमेशा लिबंद कर देता लम्मे दे इलाके दा मसंद पाई फेरू बड़ा तर्मी सच्चा सुच्चा परपकारी बंदा सी सारे लोग उस दी इज़त कर दे सान उस दियां मुश्का बन के गुरू दरबार विच ले आउं दी किसे नू हिम्मत ना पई ओ आप ही अपनी दाड़ी नू हाथ विच फड़ के तरबार विच पेश हो गया गुरू जी दे लेखा कार ने किहा कि पाई फेरू वलों दसवंद बकाईदा नहीं पुझदा रहा ए सुनके गुरू पात्षा बोले इस पाई साब वल कोई बकाया नहीं है इसने कदे अमानत वेच ख्यानत नहीं कीती इसते उच्चे सुच्चे जीवन दीता इलाके दिया संगतावी परशंसा कर दिया हम सानू पता लगा है कि ए नंगयानू कपड़ा ते पुख्यानू आन दिन्दा रहा है ग्रीपानू दिता आन ते तान सानू सिद्धा पुझ जान्दा है फेर गुरु जी ने पाई फेरु जुनू सिरौपा देके संगत सहेब ते सच्ची दाड़ी दी पदवी बक्षी इननातों इलावा कमालिये दे पाई जोद दिपालपूर दे पाई राओ ते पाई तक्तमलनू वी बक्ष दिता गया इस साखी रही असी समझिया कि मसंद पर्था विच जदों गिरावट आ गई ते गुरू गुबिन सिंग्जी ने इसनों खतम करन विच ही पलाई समझी हजवी गुर्दवारा परबंद कमेटियां विच प्रिष्टाचार ते गिरावट कोई लुक्या होया नहीं गुर्दवारा परबंद हजपारी सुदार मंगदा है ताके सच्ची दाड़ी वाले सेवक परबंद ली अग्गे आ सकन गुरू तेक पहदर्जी दे दिल्डी विच शहीती देन पिछों गुर्णानक दे कारदी शोबा देश दे कोने कोने तक फैल गई गुरू कुबिंद राय दे दर्शन करन ली अमीर गरीब अनंदपुर पुजन लगे गुरू जी ने सिखा पासों दसवंद इकठी करन वाले मसंद हटा दिते सिख संक्ता अपना दसवंद आप अनंदपुर लेके पुजन लगिया संक्ता दा प्यार गुरू कारन वद गया ते गुरू दे दर्शन करके होर अनंद मانना लगिया गुरू पास दसवंद लेके आँ वालीयां संक्ता नू रस्ते विच मुसल्माना रंगडा गुजरा ते होर लुटेरियां तंग करना शुरू करदेता रस्ते दी लुट मार तो बचन लई संक्ता ने शस्तर रखने शुरू कर देते लोड पैन उपर उना दी वर्तों भी कर लन दिया ओ छोटियां चडपा सैमियां जातियां दे जागन दी बहुत बटी गवाई सी गुरू जी ने गुर्णानक सहाइब दी विचारता रान जामा पहनाओं दा मन बना लिया गुरू जी ने चंगा समा देखके सिक संक्तान ती मार्ज 1699 वसाखी वाले दिन अनंदपुर्व इकठे हों ली सद्धे पत्तर पे जे असा दी वार्दा कीरतन समात होन उपरंत गुरू जी दवान विच एक चमक दी तलवार लेके हाजर होई उना संक्तान ओ तलवार दिखांदे होई बड़ी कड़कवी अवाज विच केहा सानो एक सीस दी लोड है है कोई सिख जेड़ा अपने गुरून सीस पे एट कर सके गुरू जी दे हाथ विच नंगी तलवार दे एक सीस दी मंग दे डारनाल संगत सहम गई सारे पासे चुप चा गई तीसरी वारी अवाज देन उपर पाई द्याराम लहोर दे खतरी ने उठके बेंते किती सचे पादशा ए तन मान सब आकदा है ते आप अगे हाजर है मैं आप दी पहली अवाज उपर हाजर ना हों दी मौफी मंग दा हाँ गुरू जी ने उसनों बाहों पकड़या ते तंबू विच लैगे डरी ते सैमी होई संगत नं तंबू विच्चों अवास सुनाई दिती जवें गुरू जी ने पाई देयाराम दा सिर ताड़नालों अलग कर दिता होवे गुरू जी ने फिर दवानवेच हाजर होके एक होर सीस दी मंग किती इस वारी पाई तरमदास दिल्डी दे जट ने अपना सीस पेट किता इस तरह तिन होर सिखां जगानत पुरी उडिसा दे पाई हिमत राए द्वार का गुजरात दे पाई मोकम चंद छींबे अते आंदरा विदर दे पाई साहव चंद ने सीस पेट किते पंजा सिखां दे सीस पेट करन पिछों गुरु जी ने तंबू विच्चों उन्ना पंजा सिखां नू द्वान विच हाजर किता जेडे पूरे सजे होई सिंग सान हुन ओ पांज प्यारे सान जिन्ना ने अपने सीस गुरु जी दी पेट किते सान गुरु जी ने एक लोहे दे बाटे विच सतलुज नदी दा जल ते पता से पाए गुरु जी ते पंज प्यारे उस बाटे दे द्वाले बैठ गे एक खंडा लैके गुरु जी ने उस बाटे दे जल नू हिलाना शुरू किता ते गुर्बानी दा पाठ करना अरम किता पाठ दे पोग पैन उपर गुरु जीने केहा हुन खालसा त्यार किता जावेगा खालसा वहे गुरु दी फौज होवेगी खालसा जुलमदा नाश करेगा खंडे ते बानी नाल त्यार किता पहुल पंचा प्यारियानों छकाया गया उनना दे केसां, दस्वें द्वार अते अक्खा विच छट्टे मारे गए पंच प्यारियान दे पहुल छकन उपर खालसे दी साजना होगे गुरु जीने खालसे नू बेंती किती के उनना नू भी खंडे दी पहुल दी दात बक्ष के खालसा बना लिया जावे गुरु घोबिंद राये आप खंडे दी पहुल लेके गुरु घोबिंद सिंग होगे गुरु जीने सिखा नू वी दात बक्ष के सिंग बना दिता ते इस्तरियानू कौर दी पदवी दिती गई ब्रह्मना दे बनाये होई चारे वर्ना दा मत पेद खतम कर दिता इस नाल सिखा विच्चों ऊच नीच खतम होगे सारे सिंग प्राप्रा होगे सिंगा दे मना विच्चों होमेदी मैल कड के खालस बना दिता गुरु जीने पंजक कार केश, कंगा, कडा, करपान ते कछेरा सिंगा नू अपने तानते सजाई रखन दा अदेश दिता खालसे नू संथ सपाही सजा दिता त्यान देन वाली ते विचार करन वली गल है कि जिनना पंजा प्यारें सीस हाजर किते सन हो सब अलग अलग सूबे जन स्टेट दे रहन वाले सन उना विच्चों सिरफ एक लहोर पंजाब दे रहन वाला सी पंजादे कामकारवी वकरे सन ते उन्हादियां बोलियां वी वकरियां सन इस तो अनमान लगाया जा सकदा है कि उन्हादिना विच सिखीदा बूटा किते तक फैल्या होया सी इस साखी रही असी जन्या की खालसा प्रगट करना गुरु गोबिंद सिंग्स जीदे महान कारजा मिचों एक सी जिसने जात बिरादरी औरत मर्द अमीर गरीब वरगे सारे पेद मिटा के सच्चा इनसान बनाया पर अज सिख कुम ब्रह्मन दे बनाये जात पात विच फिर तो फासली है पंजाब विच कई जगा ऐसी हैं जिते एक पिंड विच ही जात दे अदार ते कई गुर्दवारे हैं आओ असी गुरु सहाब दे हुकमन मंदे हुए अपनी नानल सिंग ते कोर्तों इलावा जात ना लिख्या करिए ते खालसा सज जईए सहिब शिरी गुरु नानक देवजीतों लेके दसम पाच्छा तक दे गुरु इतहास नो जिते आनल वाच्या जावे ता एक गल सपष्ट हो जान दी है कि पावे खालसा पंथ दी रचना शिरी गुरु गुरु गुबिन सिंग जी ने कीती सी पर नी गुरु नानक सहब नहीं रख देती सी मगर ले आठ गुरु सहबान ने उस नी उपर खालसा पंथ रुपी महल दी उसारी कीती अते दस्वे गुरु जी ने उस महल नू सम्वार शिंगार के अंतम रूप बख्षिया गुरु गुबिन सिंग जी ने लोका दे मना विच कोमियत दा जोश परिया अते उज नीच ते जात पात दे विदकरे नू खतम करन वाले विचार तारा नू अमली रूप दिता ते कहा कि सब मनुख एक समान राजसी अधिकारा दे मालक हन ब्रामना नू समझ आगी कि हुन कुर्मत दी अगवाई हेठा लोका विच जागरती आ रही है अते जन्ता नू वेमा परमादा जाल विचा के लुटन दे अफसर कटते जा रहे हैं ओ आप ना कुछ कर नहीं सन सकदे पर ओ दूजियां दे मुड़े उत्ते बंदूक रखके दुश्मर उत्ते वार करना खूब जानते सन सो उन्ना ने पहाडी राजया नू उक्साना शुरू किता जदो इन्ना ब्रामना तो पम्मे प्रोहित वरगया नू एप पता लगा कि गुरु जी ने नमापंथ साजया है ते सब जातां दे लोका नू एकको बाटे विच्चों अम्रित शकाया है ता उन्ना दी हिक उत्ते ता साप लेट गे उन्ना भाडी राजया नू ए आख के पड़काया कि गुरु गुबिन सिंग जी ता शुद्रा नू भी योते बना रहे हन जो की खत्रियां ते राजोत राजयां दा ही हक है उन्ना ने होर आख्या कि गुरु जी ने एकको बाटे विच शुद्रा ते होर उच्चियां जातां दे लोकानों अम्रित शकाके सिम्र्तियां ते शास्तरां दे वैदिक तरम उते करारी साट मारी है इन्ना दिना विच्छी एक जेही कटना कटगी जिस्तों पाड़िये गुरु जीनल इरखा करन लगपे अते गुरु जीनू अपना वैरी समझन लगपे ओ कटना सी सिंगां द्वारा बलिया चंद ते आलम चंद ना दे राजयानों एक चड़पवे चहराना एक दिन गुरु गुबन सिंग जी कुझ सिंगां समेथ शिकार खिडन लई गए ओदर दो छोटियां छोटियां रियास्तां दे हिंदू राजे बलिया चंद ते आलम चंद अपने फोजियां समेथ कातलाई बैठे सान उनना ने सिंगां उते अकचानक ही हला बोल दिता सिंगां ने भी अग्यों डट के मकाबला किता अते पहाडियां नो पजा दिता सिंगां ने पजियां जान दियां पहाडी फोजा दा दूर तक पिछा किता ते उनना मुझ जंगा दुडाया पता लगन ते हंडूर ते कहलूर दे राजया ने भी कुछ सपाही पेजे पर उदों तक पहाड़िये मार खाके पाज चुके सन जदों सिंग जोश विच पहाड़ियां दा पिछा करी जा रहे सन ता गुरू जी अपना कोड़ा छेड के सडको लंबे रुखां दी एक चिड़ी विच जा खलोते उद्धर पहाड़ियां ने अटक के दुबारा सिंगां दा टाकरा कीता सिंगां ने पहाड़ियां दी चंगी दुर्गत बनाई पर सत्गुरा नो अपने विच ना वेख के कुछ कबरा गए एनने विच कुछ सिंगां ने सत्गुरा नो चिड़ी विच जा लबया ते बाकी सिंगां दी कबराहट बारे दस्या गुरू जी तुरंत लड़ाई वली था ते पुझे सिंगा दे होंसले वद गए उन्ना ने पहाडियां ते एक जोरदार हमला किता ते उन्ना नू रन पूमी विचो मार पजाया ज़़ सारे पहाडी राजया नू इस कटना दी खबर लगी ता उँ भूत चिंता तुल हुए कि थोड़े जहे सिंगा ने जिमे शेरा वांग बुख के जिन्ना नू पहाडी नीमी जात वाले ही समझया कर दे सन सो सारे राजया ने इकट करके इस नवे खत्रे बारे विचारां के तिया पहाडी राजया नो हुन मुगना वलनों ता कोई डर नहीं सी क्योंकि हुन सारे बड़े बीपी राने बनके मालिया टेक्स तार है सां ते मुगला दी मार तो बचे होई सां गुरु गुबिन सिंग जी दी अगवाई विच गृपा ते शूद्रा ता जाग उठना अते जंग ते मैदान विच पहाड़ी सिपाईयां ते मुगला नाल दो हथ करने उनना ली एक वड़ा खत्रा सी इस खत्रे नू टालन ली राजया ने मुगला कुलों ए आख के सहायता मंगी कि आजता सिंग साडे ली खत्रा बने हुए हा कल नू मुगल हकूमत लईवी बन जानगे सो तेजी नाल उपर रही इस नवी शक्ती नू शुरू तो ही दबा देना चाईदा है मुगला तो सहायता लैन ली सरहंदते सूपे कुल अपने वकील पेचे कोरंग जेव दखन विच सी कई तरादियां चूठियां सचियां खबरां पेज के उस पासों सिंगा नू दबाउन दी परवान की मंगाई गी एंज अनंधपूर्तियां लड़ाईयां दा मुड बच्चा अजो के समय विच हिंदुदुवी संगठन बड़े जोर शोर नाल परचार कर रहे हन कि गुरु गुबिन सिंग्जी ने मुसलमना ना लड़न वास्ते खालसा पंथ साजया सी अफसोस आज कई पुले पाले सिख भी इस परचार दे असर हेठ आके ये चूठ मनी जान दे हन इतिहासक साचते ए है कि हर लड़ाई सिखा उते थोपी गई सी अते उस्ता कारण जात अब वानी हिंदू पहाडी राजे ही सी वो गुरु जी वलो उज नीज ता पेद मिटा के लोका विच आई जागरती नो बरदाश्त नहीं सन कर पा रहे आज भी तर सरकारां देश द्रोदा इल्जाम लाके पोले पाले लोका नो जेला मिच डगदन दिया हन पर वड़ी गल ए है कि सिखा नो कोई गुम्रा ना कर सके इस वास्ते ए बहुत जरूरी है कि असी आप गुरुबानी ते सिख इतिहास नो पढ़ना अपने रोजाना दिन चर्यादा हिस्सा बनाईए कटो कट एक साखी हर रोज ते जरूर पढ़िये या सुनिये स्तारां सो एक इस्वी विच पहाडी राजिया ने गुजरां ते रंगडा नो नाल लेके अनंदपुर उपर हमला कर दिता उस सारे रालके भी सिंगा नो हराना सके सिंग किले विचों बड़ी हुश्यारी नाल लड़ दे रहे जितना हुंदी देखके उँ अनंदपुर नो केरा पाके बैठके पहाडी राजिया पारो अन पानी अंदर जाना बंध कर दिता दो महीने दे केरे पिच्छों वी सिंगा हार ना मननी एक दिन राजा केसरी चंद ने दूसरे राजिया नाल ये योजना बनाई एक हाथी दे मथे उपर लोहे दे तवे ते डाला बनिया जान ते हाथी नू सुखा खुआ के ते श्राब पला के मस्त किता जावे उस दी मददनाल लोगड़ दे दर्वाजे नू तोड़िया जावे दर्वाजा टुट जानते सिंगा उपर तावा बोल दिता जावे हो सकेता गुरु नू जिन्दा पकड़ ले जावे जावे फिर मार देता जावे गुरु जी नू केसरी चंद दे दर्वाजा तोड़ंदी व्योंत औना दे सुहिये तों मिल गई गुरु जी ने कहा साड़े पास गड़ी अंदर वी एक हाथी है जेड़ा केसरी चंद दे हाथी दा मूँ पुआ सकदा है दुनी चंद उस समय गुरु जी पास खड़ा सी उसनों लगया जवे गुरु जी दा इशारा उसवल होवे ओ हाथी दा मुकाबला करन तो डर गया उसने रातों रात गड़ी दी कांद टापके पाजजाना ठीक समझया रात दे अंदेरे वीच किले दी कांद टपन लगया डिग गया ते लाग तक टुट गई बड़ी मुश्कल नाल वो अपने कार अमरित सर्पुजा दुनी चंद दे पिछों उस दे दो पुतर अनूप सिंग ते सुरूप सिंग अपने पिता दी बदनामी दी कालक टोन ली गुरु जी पास अनंदपुर हाजर होके अमरित चाके गुरु कार दी सेवा विच लग गई बेमख होके दुनी चंद दे पाज जानतों दुजे दिन पहाडी राजियां दा मस्त कीता हाथी गड़ी दे दर्वाजे नेड़े पुझा तां गुरु जी ने पाई बचत्तर सिंग जो पाई मनी सिंग जी दे पुतर ने नूँ थापना देती उसनों नागनी बर्चा दे के हाथी दे मुकाबले ली पेज देता गुरु जी दी बक्षस सदका उनने गड़ी दे दर्वाजा खुलवा के बड़ी तेजी नाल कोडे नू पिछले दो पैरां ते खड़े करके नागनी हाथी दे मत्थे विच मारी नागनी हाथी दे सिर्व उपर बनने होईयां तविया नू चीर दी होई मत्थे विच जाता सी हाथी दा शराब दे सुखे दा नशा सब उतर गया ओ दुख दे तकलीफ नाल तरफदा होया पिछे नू पाज़े तुरिया हाथी पहाडी राजयां दी फोज नू ही लताडन लगा केसरी चंद दी फोज विच पाज़ड पैगी खालसे नू फोज नाल दो हाथ करंदा मोका मिल गया पाई उदे सिंग ने लगदे हत लड़ दियां लड़ दियां एक वार विच राजा केसरी चंदा सिर ताड़नालो जुदा कर दिता गुरू जी पास जग सिर हाजर किता पहाड़ी राजे अपने दुजी स्कीम दे फेल हों दे नाल नाल केसरी चंद नुवी मरवा बैठे ते हार खाके वापिस परत गे इस साखे विच असी समझया कि जदो जान दी बाजी लगान दा समा अंदा है ते दुनी चंद वरगे पेखी सिख ते पाई बचतर सिंग वरगे सच्चे सिखा विच फरक करना असान हो जन दा है जून चरा से विच विच वी जदो पंथ ते पीड पई ता एक पासे ओ सन जो अपनिया जाना वार गे ते दूसरे पासे ओ लीडर जिनना कुर्शी दे बचान दी खातर सरकार रल समझोते कर ले जदों कुझ समा अमन दा मिलया ता सदगुरा ने तरम परचार फेरी लौन दा मन बनाया सन स्तारा सो दू चमासे दे दिन सन सदगुरु जी मालवे नू लखी जंकल दे इलाके वल तरम परचार वास्ते चाल पै एथे आप सबों की तलबंडी विच चोदरी डले को लठेरे सूरज ग्रहन दा मेला नेड़े जान के आप कुरक्षेतर आए एथे पहाडी राजे भी पुझे होई सन दसम पात्षा ने लोका नू समझाया कि सूरज ग्रहन एक कुदर्दी कटना है इसता तरम नाल कोई सम्मद नहीं ते नाहीं सूरज कोई देवता है उत्थे सदा बर्त लंगर लगा के सूरज ग्रहन समे कुछ ना खान दे पर नू तोड़िया अते उज नीच दे विचारा नू त्याग के सब नू मनुखी पाईचारे विच आउन ता उपदेश दिता मेले मगरों अनंद पुर नू वापस चाल पै कुरक शुटर तो चलके सद्गुर जी अजे चमकोर ही पुजे सन की लहोर तों दिल्डी जार ही शाही फुजा दे दो सरदारां सैद बेग ते अलफ खान ने आप जी दे जथे उत्ते हला गोल दिता मुगल फोजदारा ने एहला पहाडी राजियां दी बेंती उत्ते ही किता सी पहाडी राजियां ने इना फोजदारा नो रोज दा दो हजार देना करके रोपड टिकाया होया सी चमकोर विखे होया एह हमला बड़ा अचानक सी ते सिंगां दे गिंती वी दुश्मना नालो बहुत थोड़ी सी पर उन्ना ने मिदान विच मुगल सपाईयां दा डट के टाकरा किता सैद बेग ने गुरु जी दी शोबा अगे कई वार सुनी होई सी हुन उसने विख्या कि सिंग के में अपने प्यारे सद्गुरु तो जानना वार है सां अमन चैन नाल जार है सिंगां उत्ते अपना एह हमला उसनों बड़ी मंदी कर दूरत जापी वो मनविच बड़ा शरम सार होया कि कुछ पैसें दे लालच विच उसने सद्गुरु जी वर्गी पुवित्तर शक्सियत उत्ते हला बोलिया है उसको लो रहना हुया जदो लड़ाई पूरे जो बनते सी वो मुगल फोजादा साथ छटके गुरु जी दी शरन विच आ गया अलफ खान ने विख्या कि हुन जितना असान काम नहीं है इसलिए ओवी लड़ाई बंद करके दिल्ली वल तुर्पया सद्कुरु जी वापस अनन्दपुर आ गये सैद बेग भी नाल ही आ गया ते एथे ही रहन लगा पामे पहाडी मुगला दी सहायता ना लगातार एक कोशिश का रहे सन कि सिख कोम दी वद रही ताकत नो खतम करके राख देता जावे पर गुरु जी दी अगवाई विच सिख अगे ही अगे वद दे जा रहे सन सिखा हथों वार वार मार खान मगरों पहाडी राजया ने दखन विच औरंग जेब नो फिर बेंती पत्तर पे जे के सिखा दी शक्ती नो बाना चाईदा है नईता ए मुगल राजले एक खत्रा बन जान के बादशा ओरंग जेब दे हुकमा अनुसार दिल्ली तो जरनैल सैद खान दी कमान हेट अनदपुर ते हमला करन ली फोज पेची गई ए सैद खान सडोरे दे पीर बुद्दुशा जीदा साला सी दिल्ली तो अनदपुर आंता होया सैद खान सडोरे ठेरिया अते ए पीर बुद्दुशा जीते अपनी पैन नसीरा नो मिले पीर जीने उसनों दसेया गुरु जीता सचे दर्वेश हन ओ किसी रियासत दे मालक न ना ही उना दा निशाना किसे रियासत उत्ते कब्जा करना है। पीर जीदे ए बचन सुनके सैद खान ता मनवी कुछ दुचित्ती विच पै गया। गुरुजी अते सिंगा दिखातर पीर बुद्दुशा जीदी किती कुर्बानी दावी उसते मन उत्ते डुंगा असर होया। पर ओ गुरुजी दियां सिफ्तानों अक्षी विखन तो बिन डावां डोल ही सी। इसे दुचित्ती विच वो फोज लेके अनंदपुर वल वदिया। सैद खान ने 29 मार्च 1704 नू अनंदपुर उत्ते हमला किता। हाडी दी फसल दे दिन सां। अनंदपुर विच केवल 500 सिंग ही सां। वैरी दल दी बहुत वड़ी किंती बारे सुनक पावें सिखा विच कुछ कपराहट जही हुई। पर सत्गुरा दे उपदेश सदका सग सिंग टाकरे ली त्यार होगे। सैद बेग जेडा की चमकोर विच होई लड़ाई समें मुगल फोज दा साथ छड़ के गुरु जीदा मुरीद बन गया सी अनंदपुर विची रहन इक होर मुसलमान जोदा मेमुन खानवी गुरु जीदे चरना दबोरा बन के उथे ही टकिय वाया सी। जदो सैद खान दियां फोजा ने नगर्ते हमला किता तां गुरु जी दे दोहां मुसल्मान शर्दालुआ ने गुरु जी तों वेरीदा टाकरा करन ली आगया मुंगी गुरु पात्षा ने कुछ सिंगा नू इना दे नाल पेजिया जंग विच सैद बेग ने हरीचंद नाम दे पहाडी राजे नू पार बुला दिता पर उसे समय मुगल फोज दे एक सरदार दिना बेग ने जूरदार हमला किता सैद बेग बड़ी बहादरिना लड़या पर इस हमले विच शहीद हो गया मेमन खान ने भी लड़ाई विच वद्द चड़के हिस्सा लिया ओ भी लड़ता होया शहीद हो गया मुगल फोज दा जरनैल सैद खान ये वेख के बहुत हैरान होया कि गुरु जिते मुसल्मान शर्दालुआ ने कि में उस्तियां फोज दा टाकरा कर दिया होया शहीदी पाई है मुठी पर सिंगा दा मुगल फोज नल जानना हूल के लड़ना वी उसलिए एक हरानी जनक गल सी हुन उसनों पीर भुतुशा जी दे लवज याद आ रहे सां कि गुरु जी निर्वेर हम उस दे मन अंदर वी गुरु जी ली प्रीत जाकन लग पी उसनों इंज जापया जिवें ओ अल्ला दे प्यारे नल युद मचाके तरंतों गिर्या हुया काम कर रहा है उसनों अपने इस करम उत्ते एनी करना हुई कि जंग दे मेदान विच्चों एक पसे हो गया फिर रमजान खान ने फोज दे कमान संबल दी गुरुजी दे एक तीर ने उसनों वी जखमी कर देता सिख फोजान दी बहुत ही थोड़ी गिंती नू वेखतियां होया सत्गुरा ने अनंदपुर खाली कर देता शहर दिया इस तरियां ते बच्चेयां दी संबाल करके ते उन्नानू सिंगा दी हिफाज़त विच लेके गुरुजी एक पसे हट गे मुगल फोजाने अनंदपुर विच बच्या होया माल लुट लेया ते सरहांदवलनू हो पईयां सिंगा ने वेरी दल उते हमला करल दी सला किती जदो मुगल सिपाही लुट दे नशे विच रात समय अराम कर रहे सन ता सिंगा ने अचानक ही कैरी हमला बोल देता मुगल फोज विच पाज़ट पैगी इस हफ़डा दफ़डे विच सिंगा ने लुट दा बहुत सारा माल वापस खो लिया अते अनंदपुर शहर उते मुड कबजा कर लिया इज अंत विच इस लड़ाई विच वी सिंग जेतू रहे औरंग जेब उनों एक खबरा पता लगएं ते बड़ी चिंता हुई कि गुरु गुबंच सिंग जिना लड़न गया मुगल फोजान दे सरदार वी गुरु जी दे मुरीद बन जन दे हां ते बादशाही फोजान आग गुरु जी वलनों होके लड़ दे हां इस साके विच असी देखिया के सैद बेग, मेमुन खान, ते फिर सैद खान दा गुरु सहाब जी दी शक्सियत तो प्रबावित होके मुरीद बनन तो एस सिद हो जन दा है कि निर्पो ते निर्वेर्ता दे गुनानू गुरु आने आप जी के दसया और फिर एही गुन सिखा दे जीवन विच भी चलके औरंग जीवन ने दिल्ली, लहोर, सरहंद, जमू, ते मुल्तान दे नवाबा नो लिखिया कि और रालके अनन्द पूर उते हमला करन अते गुरु को ते सिंख नो कैद करलें जेकर गुरु नो जिन्दा ना पकड़े जा सके ता उना दा सिर वाड़े लेंदा जावे औरंग जीवन दा हुकम पुजन उपरंद, सरहंद दे नवाब वजीर खान ने पहाड़ी राजयनों कि हा कि ओ इस वार अनन्द पूर उते हमले विच मुगल फोचा दा साथ दे बिलासपुर दे अमीर चंद, कांगड़े दे कुमंट चंद, जसवाल दे बीर सिंग, ते कुलू, कैंथल, मंडी, जमू, नूरपूर, चंबा, गुलेर, सिरी नगर, बशहर, बिजरवाल, ते डड़वाल आते राजया ने मुगल फोचा दा साथ देन दा फैसला किता रंगड़ अते गुजर भी इस संजे महाज विच शामल होगे लहूर दा जबरदस्थ खान, ते सरहांद दा वजीर खान, हजारा दी फोज लाके अनदपुर वल चल पे दिल्डी अते कश्मीर तो मी मुगल फोचा एदर तूर पेंगा, पठानी अलाके विच जहाद दा नारा वी लाया गया इस करके होती मरदान तक दे मुसल्मान कश्मीर वी फोज देनाल शामल होगे जदो ओरंग जेग दे हुकमा दी खबर शिरी गुबिन सिंच नो मिली सी ता उन्ना ने भी माजे, मालवे दे दुवबे दे पिंडा विच सिखा नो सुनेहे पेज देते सं जदो सिखा नो पता लगा कि मुगला ते भाड़ी फुजा एक वार फिर अनंदपुर दा नामो निशान मिटाउं दे इरादे नाल लड़ाई करंदियां त्यारियां कर रहे हैं ता उपिंडां तो जथे बंद होके शस्तर, कोडे, रस्दां ते होड लोडीन दा समान लेके अनंदपुर नो चल पे जेडे सिंग अनंदपुर विच पुझे उनना दे गिंती मसां दस हजार दे करीब सी वैरी दलां दे एक हिस्से ने चड़दे वलों ते दुझे हिस्से ने लेंदे पासियों मई 1704 नो अनंदपुर उत्ते हला वोल देता गुरु गुबिन सिंग जीने पांच पांच सो सिंगा दे पांच जथे केसगड़, अनंदगड़, होलगड़, लोगड़ ते अगंपुर विच टिका देते वैरियां दा मुकाबला करन ले सिंगा ने नगरतों बाहर आके मोर्चा बंदे कीती दोहा पासयां तों तोपा दे गोले, बंदुका दियां गोलियां अते तीर मीवांग वर्दे रहे सिक फोज उची थां तेसी ते वैरी दल निवी थां ते इसलिए उस थांतों सिंगा ने तीरां दे बंदुका नल चंगा चुका नुकसान किता जदो सिंगां दे जथे वैरी दल दे नेड़े पुझे जान दे ता सिंग तलवारां लेके वैरी उते पुखे शेरां दी तरह पै जान दे संग जित्थे सिंग, तार्मक जजबे देना जवर जुलम विरुद लड़ रहे सन उथे मुगल अते पहाडी सिपाही केवल तंखा दिखातर लड़ रहे सन सो एक कुदर्ती सी कि मुगला ते पहाडी सिपाइयां विच सिंगा जिहा जोश जजबा दे चड़ी कला दी पावना नहीं सी कुझ ही दिना विज मुगला नू एगल साफ हो गई कि जे ओ सिंगा हत्थों इंज ही अपने जुहन मरवन्दे रहे ता अनंदपूर जित्या नहीं जावेगा सो मही नाको पर इंज लड़न मगरों उनना ने पिछे हटके अनंदपूर नू चुफेरियों के रंदा फैसला किता वैरी दुआरा अनंदपूर दी नाका बंदी करन ना सिंगा नू रसद पानी दी तकलीफ पासन लगी जेडे सुवे नाल अनंदपूर नू पानी मिलता सी मुगला ने उस ता मूँ भी मोड देता जो कुछ शेहर विच ते सिंगा दे किलियां विच सी सिंग उसे ते गुजारा करन लगे पर अंदर रसद पानी बहुती नहीं सी हलात अत्थों तक पुज गे कि एक एक मुठी छोलेया नाल सिंगा नू पेट दी अग बुजानी भी कई वार छोले भी ना मिलते पुखते दुखों हाथी ते कोडे भी तडफ तडफ के मरन लगे जे सिंग किले विच पुख अते विमारियां कारन मुसीबत विच फसे पैसान तां बाहर वैरी दल भी सुखा नई सी मुगल सरदार बड़ी मुशिदी हालत विच सन केरा लंकी जा रहा सी ते सिंग इन मनन दी थां उते लड़न मरन नू त्यार पैठे सन मुगल फोचा ते पहाडी सेना नू पहला गर्मी ते फिर बार्शा ते हडा कारण बहुत परशानी होई सी उन सरदिया नेड़े आ रहिया सन ओवी इस जंग तों पिच्छा छड़ाना चौंदे सन कुझ समा होर बीद गया सिंगा नू वैरी दल विच किरे होया ते वैरी न लड़दियां 6-7 महीने बीद गय सन इनना दिना विच ही औरंग जेब दी एक चिठ्छी आई जिस ते नाल उसने दस्थखत किता होया कुरान भी पे जैसे उसने इस चिठ्छी विच कई दिलासे दिते होय सन ते लिख्या सी की शाही वकार दी काइमी ली इस जरूरी है कि तुसी अनन्द पुर खाली कर देओ इस चिठ्छी दे नाल नाल पहाडी राजेया ने गउते गीता दियां कस्मा खाके चिठ्छी लिखी ते केहा कि जे सिख किला चढ़ जान ता उनना नो कुझ नहीं किहा जावेगा अते ओ औरंग जेग नो मुँ दिखाऊं जो बेखो जानगे जद नगर वासिया नो औरंग जेग दी चिठ्छी दा पता लगा ता उनना ने रालके गुरु जी अगे बेंती किती कि नगर वासिया दी पलाई दी खातर गुरु जी जंग बंती दा ऐलान कर दें अते सिक सेन का सिमेत नगर खाली कर दें गुरु जी ने सब नो दिलासा दिता ते समझाया कि एवी वेरी दी एक नमी चाल है उतर गुरु जी ने मुखी सिंगा नाल हालात बारे विचार उप्तांदरा किता सो एफ हैसला किता गया कि वेरी नाल रानवी चे जूजया जावे जेडे सिंग जूजते होई सुरख्यत थावाते चले जान ओ त्यारी करके फिर मुगल हाकमा विरुद संगर शेड़ा नगरवासी लोकां दिया इस्तरियां ते बच्चे ता जंग अरंब होन तो पहला ही बाहर पे जेजा चुके सन पर गुरुजी दा सारा परवार अनंदपुर विजही सी राजया नो जो पता लगा कि सिख अनंदपुर खाली कर रहे हन ता उनना जंग बंदी दा एलान कर दिता ते कीरतपुर वने पासियों नाका बंदी हटा दिती ते संबर 1704 दी वी अते 21 तरीक दी विचकारली राज सी जनो गुरु सहेब ते सिंगा ने अनंदपुर दा किला खाली कर दिता गुरु सहेब ते सिंगा नो असे कश्ट इसे लिए चलने पए क्योंकि ओ मनुखी हकां दी गल कर दे सी ते बरापर दे शहरी वांग विचर दे सी उच नीच ता पेद मिटाके इकको पंगत विच लंगर चक दे सी कोड सवारी कर दे सी, शिकार खेड दे सी ते गरीब दी रख्यावस्ते हथ्यार चुक दे सी गुर्मावलों बक्षी ए बरापरी जात अब मननी बरामना ते पहाडी राजियां ते मुगला दी हाकम दे रनू बरदास्त नहीं सी उन्नी सो चुरसी विच भी दरबार साहब दे हमले दा कारन दे एहो सी सिख बरापर दे शहरी वांग रहना चौन दे सं ते अपने हकां दी गाल कर दे सं जमें पंजाब दे द्रियाई पानी दा हक सिख तरम दी वक्री होंद नू मांता दें दा हक ते बेकसूर सिखां दे कातला नू सजा पर हाकम दे नू नुकां विच आई जागरती ना ते पहला बरदास्त सी ते नही होन सो जदों तक हलीमी राज कायम नहीं हो जान्दा ये टकराते जारी रहेगा क्योंकि सिख या ते बादशाय ते या फिर बागी गुरू जी उनना दा परवार अते सिंग अनंधपूर खाली करके अजे कीरतपूर कोल ही पुजे सन की अपनिया सारिया कस्मा पुला के कहलूर दिया पहाडी फोजा अते सरहंद दे वजीर खां दिया फोजा ने उनना उपर हला बोल दिता कीरत पूर्तों छे को मिला ते विथ ते सरसा नदी है जिस वेले सिख दा वहीर इस नदी दे किनारे पुजा ता इस विच हड आया होया सी ते पानी ठाठा मार रहा सी सिख पारी मुसीबत विच किर गए उनना दे पिछले पास से वेरी दल मारो मार करता आ रहा सी ते सामने सरसा नदी पर इशूक दी सी शिरी गुरु गुबिन सिंज ने कहा कि जंग विच किसे हालात विच वी वेरी अगे हत्यार ने सुटने जूजदियां होया शहीद हो जाना है गुरु जिता परवार वी तिन हिस्सियां विच बंडिया गया पाई मनी सिंग जी दी अगवाई विच एक जथे नाल गुरु के महल सान जो सरसा नदी पार करके पाई जवाहर सिंग जिते कार दिली वलनू रुवाना हो गए माता गुजरी जी छोटे दो सहब जादें नाल सान अते वड़े सहब जादे बबा अजीद सिंग जी ते बबा जुजार सिंग जी गुरु जिते नाल सान गुरु जी समेथ सिंगा ने कोडे सरसा नदी विच ठेल दिते एनने नू वेरी दलवी या पुझा सरसा किनारे लड़ाई अरम हो गए जेडे जथे वेरी नू रुपनली कायम किते गए सन वो जानना हूल के लड़े पाई उदे सिंग जी लड़े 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 शहीद हो गए उना दी थां पाई जीवन सिंग जी जिनना दिली तों गुरु देग बहादर जिदा सीसले अंदा सी ने मल ले अते अग्गे वद रहे वेरिया नू ठल पा देती पर ए वेख के कि सहभजादा अजीद सिंग जी लड़े होए वेरियां दे केरे विच आगे हन ता आप उदर ही आगे सहभजादा अजीद सिंग जी लड़े लड़े वेरियां दे केरे विचो निकल गए पर पाई जीवन सिंग जी उत्थे ही शहीद हो गए सैंकडे सिंग सरसा नो पार कर दिया होया मोत दा शिकार होगे क्योंकि पानी दा वेग बहुत दिखा से वेरि दल ने सरसा पार करन दा खतरा मुल ना लेया गुरु गुबिन सिंग जी बबा अजीद सिंग जी बबा जुजार सिंग जी अते डेड कु सो कोड़ सुआर सरसा तो पार लंग के एक जथे दे रूपचे कठे होके रोपड़ वालनों हो पै उद्धर गुरु बिन सिंग जी जदों अपने जथे समेत रोपड़ कुल पुझे ता अगों रोपड़ दे पठाना ने रस्ता रोग लिया दोहां पासिया तो तलवार चली अते जानी नुकसान होया फिर सत्कुरु जी सत्को दी शामनों चमकोर पुझ गे चमकोर रोपड़ तो लंदे पास से पंदरा को मिलना दी विथते है उस समें गुरु जी दे नाल दोवे बड़े सहब जादे अते चाली सिंग ही सां बाकी सिंग रोपड़ दी लड़ाई विचे शहीद ते फटड़ हो गए सां चमकोर पुझ जन ते एपता लगा कि दिल्ली तो होर बुगल फोज आ रही है ते चमकोर दे नेड़े ही पुझ गई है चमकोर पुझ जन उते उत्थे दे लोका ने गुरु जी दा निग्गा स्वागत किता उत्थे एक हवेली सी हवेली दे मालक चोदरी बुधी चंद ने गुरु जी नो बेंती किती कि ओ सिंगा समेथ हवेली विच डेरा लौन ए सोच के कि दिल्ली बलों आ रही फोज दे कारण चमकोर तो अगे जाना ठीक नहीं गुरु जी ने इस हवेली विच जिसनों सिक एतिहास ने कच्ची गड़ी करके लिखिया है टिक के वेरी दलादा मुकावला करन दा मन बना लिया अगले दिन 22 दिसंबर 1704 संसार दा अनोखा युद गिंती विच शाही फोजां सान जिनना कोल समेद वदिया तो वदिया हथ्यार सान मुगल फोजां दे टिड़ी दलने गड़ी नू चोढ़ा पास्यां तो केर लिया पर गड़ी ते नेड़े आउं दी किसे नू ही मतना पई मुगल जर्नेल नहर खान ने पोड़ी लगा के गड़ी उत्टे चढ़ना चाहिया पर गुरु जी ने तीर नाल उसनू उत्टे ही चट कर देता फिर गणी खान ने दिवार उपर चढ़ना शुरू किता उसने थोड़ा जहा सिर ही चुकिया सी कि गुरु जी ने गुर्जनाल उस्ता सिर्पन देता एक होर जर्नायल खुआजा महमूद अली ने जद साथ्यानों मरते देखिया ताँ उक कंद दे उल्ले विच ना सगया गुरु जी ने उस दी इस बुजदली कारण जफर नामे विच उसनों खुआजा मरदूद करके लिखिया है सरहंद दे नवाब ने फोचानों एको वार हमला करनदा एलान किता गुरु जी नवी टाकरे ली पंच-पंच सिंगां दे जथे गड़ी अंदरों बाहर पेजने अरम किते गड़ी दियां चोहां बारियां ते भी कुझ सिंग खड़े कर दिते गुरु जी आप सहब जादियानों नाल लेके गड़ी दी सिंप्टी ते चड़ गए सिंगां दे जथियां ने गड़ी तों बाहर आके वदर ही मुगल फोज नों करारे हत विखाए गड़ी उपरों गुरु जी ते सिंग गोलियां ते तीरां दी चंगी वर्खा कर रहे सां दो कड़ियां खूब लोहे ते लोहा वज़ा सैंकडे फूजी मदान वेच डिग पे पांत पांज सिंग भी शहीद होगे फिर गुरु जी ने पंज सिंगां दा दुजा जथा पेजिया उस जथे दे सिंग भी वेरियां दा चंगा चोखा नुकसान करके शहीद होगे सतकुरा ने सहबजादा अजीद सिंग जीनू जंग वेच जूजन दी आगया दिती आपने सहबजादे नू थापड़ा दिता ते केहा कि उस सहबजादे नू जूजदियां वेख के परसन होगे बबा अजीद सिंग जी दे नाल होर अठ सिंगां दा जथा तोरिया गया बबा जीती उमर उस वेले अठारां को वरिया दिसी गड़ी विच्चों बाहर निकल दिया ही सिंगा ने जैकारा चड़िया मुगल फोजावी अगे वदिया अते सहबजादे नू केर लिया बबा अजीद सिंग जी ने तीरा नाल कईया दिया च्छतिया वेन सुटिया बबा जी ते होर सिंगां कोल तीर मुख गे सिंगा ने पोगोतिया सूद लेया बबा जी नेजे नाल वार करन लगे उन्हा संजो नाल टके एक मुगल सरदार दे सीने विच नेजा मारया अनी मुडी करके नेजा खुबिया ही रहा बबा जी ने तलवार संभाल लई ते फोजा दे विचकार बीरता दे जोहर विखान लगे लड़दे लड़दे अठे सिंग शहीद हो गे एक मुगल सरदार दे नेजे नाल बबा जी ता कोड़ा जख्मी हो गया आप पैदल ही तलवार वहान लगे बबा अजीज सिंग जी ने इकल्या लड़दे वेख के वैरी एको वार उना उते आप है बबा जी लड़दे लड़दे शहीद हो गे गुरु जी युद ने बड़े गोवनाल वेख रहे सान जो तो बबा अजीज सिंग जी शहीद हो गे ता सत्गुरा ने आप बड़े जोर दी जैकारा चड़िया वड़े परानों शहीद होंदे वेख के सहब जादा जुजार सिंग जी ने वी गुरु पिता नों जंग विच जान दी आग्या मंगी गुरु जी ने बड़ी खुशी नाल बबबा जी नों जंग करन ली तोरिया नाल पांच सिंग होर पे जे बबबा जी दी उमर चोदा साल ना दी सी मुगला ने बबबा जी दे जथे नों केर लिया बबबा जी ने हाथ विच नेजा लेके वेरियां दियां छातियां फुंडनियां रंब कर दियां बीर बालक ने चंगा युद मचाया गड़ी तो गुरु जी ने मुगल फोजां ते तीरा दी चड़ी ला दिती केरा तुट गया बबाजी तीरा दी छा हेठा अगे वदी गए फिर आपने तलवार हत विच लेली ते वेरियां दे चंगे अभू लाहे पर मुगल फोजां दे हड अगे छे सिंग किनी को देर टिक सकते संग एक एक करके शहीद होगे पर उना ने एस सिद कर दिता कि एकला खालसा लखा वेरियां विच भी युद मचा सकता है उदर सूरज छिप रहा सी ते एदर चंकोर दे मिदान विच सहब ज़दा जुजार सिंग जी भी शहीदी पागे गुरू जी ने फिर जैकारा छड़िया रात पैगी जंग बंद होगी रहरास दे पाठ मगरो सत्गुरा ने सिंगा नो चड़दी कला विच रहके जूजदिया होया शहादता पाउंदा उपदेश दिता सत्गुरा एवी किया कि ओ दिन चड़दे सार सब तो पहला आप जथा लेके मिदान विच जानगे सत्गुरा दे इस फैसले तो सिंग बहुत कबरा आ गए और चौंदे सन कि गुरु जी बच के निकल जान अते लोका नो पारी गिंती विच सिंग सजाके मुग्ला नाल दो हथ करन सिंगा ने इस पांतियां बेतियां सत्गुरा अगे कितियां पर सत्गुरु जी अपना फैसला बदलन नों त्यार आ हुए उदर सिख भी ए मन बनाई बैठे सन कि सत्गुरु जी नों किसे हालत विच भी शहीद नहीं हों देना वो समय दे सन कि सद्गुरा दी इस समय दिती शहादत पंथली करारी साथ सावत होवेगी सो पाईद्या सिंग जी ती प्रेरना नाल सिंगा ने अपने विचों पांज प्यारे चुने पाई द्यास सिंग जी ने पांज प्यारयां वल्लो गुरु जी नू पंथदा हुकम सुनाया कि ओ जिवें किमेंवी होवे रात नू गड़ी विचो निकल के सुरख्यत थांते चले जा पंथदे गुरु होंदा सिदांत गुरु जी ने खुद उसी दिन तो चलू किता सी जदो उन्ना आप सन सोना सो निडिनमे दी वसाखी नू पांज पैयारयां तों अमरित चक्या सी सो आपने पंथदे हुकम अगे सिर चुकाया ते गड़ी छड़ जाना प्रवान कर लिया दसम पात्षा ने बाकी बचे दस सिंगा नू गड़ी विचो बाहर जान दी वियोंद समझाई ते दस्या की ओ अपने नाल पाई देया सिंग पाई तरम सिंग ते पाई मान सिंग नू नाल लेके जान गे बाकी सत्ता विच्चों अपनी शकल नाल मिलदी जूंदी शकल वाले पाई संगत सिंग जिनूं कलगी देके अपनी पुशाक पहना के गड़ी दी सिंटी विच बैठन दी तजवीज समझाई ता जो मुगला नूं उन्ना दे गड़ी विच होंदा पुलेखा बन्या रहे एक सिंग जो गुरुजी तों काफी दूरी दे सी उसने उच्ची उच्ची कहा हिंद दा पीर जा रहा है जिस्ती हिम्मत होवे फड़ लवे फिर दुझे ततीजे सिंग ने वी वक वक थामतों इंज ही कहा वैरी दलनू जिद्रों अवाजा आया सां उद्धर कटा वड़ शुरू हो गई वैरी समझ दे सान कि सिंगा दा जथा आपया है रात दे हनेरे विच मुगल फोचां ते सिपाही आपस विच ही पिड़ पै इस हफड़ा दफड़े विच गुरुजी तितिन्नों सिंग वैरी दलनू पारी ने राशा होई क्योंकि सिंगा दीता कोई लाश न लबी पर मुसलमा न दिया लाशा ही विखाई दितियां गुसे विच पढ़के होई वैरी दलने गड़ी उत्ते हला बोल दिता गड़ी अंदरों सत्ते सिंग लड़दे होई बाहर होई ते शहीद और ना नू गुरु गुबिन सिंग जी समझ के वैरी पारी गिंती विच टुटके पै गए पाई सहब ने लड़दियां होयां शहीदी पाई वैरी दल बड़ा खुश सी कि उसने गुरु जी नू शहीद कर दिता है पर जदो सरहंद दे सूबे वजीर खान ने परताल असलियत समने आई कि गुरु जीता फोजा विचो सुरक्यत चले गए हम ए मुगल हकुमत नू करारी चोट सी कि कश्मीर लहौर दिली ते सरहंद दी सारी मुगल ताकत उसे नाल पहाडी राजयां दिया फोजा सात महीने अनंदपुर नू केरा पाउंदे बावजूद वी ना ता गुरु गुबिन सिंच नू फड़ सकी ते ना ही सिंगा नू इन मनन दी मजबूर ही कर सकी सरकारी खजाने दे लखा रुपे खर्च होगे हजारां दी गिंती विच फोजी मारे गए पर मुगल अपने निशाने विच सफलता प्राब्द ना कर सके चमकोर दी असामी जंग विच सहबजादियां ते सिंगा ने अपनी बेमिसाल शहादतां देके सिक इतिहास नू हमेशा वस्ते रुशना दिता सवाल लाग से एक लड़ाओं दा अखान सच कर वखाया 1984 विच वी पार्ती फोजवलों दर्बार साथ ते किते हमले दा जिमें मुठी पर सिंगा ने मुकाबला करके शहीदियां पाईया सी ओवी चमकोर दे जंग दी याद ही ताजा कर गिया सी पांच प्यारियां दा हुकम मानके गुरु गोबिंच सिंग जी रात दे अंदेरे विच चमकोर दी गड़ी विचों बाहर निकलके माची वाडे दे नेडे गुलाब्बे खत्री दे बाग विच पुज़े कनी च्छाँ वाला बुटा देखके आप उस दी च्छाँ विच लेट गे थकेवें कारण आपनो गुडी नीद आगी पाई दिया सिंग पाई तरम सिंग ते पाई मान सिंग ने आपनो आज गाया बाग दे काम में ने जा अपने मालक गुलाब्बे नू गुरुजी बाबत खबर किती गुलाब्बा बहुत डर गया जदो उस नू पता चलिया कि सरकार दा बागी उस दे बाग विच पना लाय रहा सि उसने नभी खान ते गनी खान नू जाद सिया नभी खान ते गनी खान दो परा मच्छी वड़ा जिला लुद्याना दे रहन वाले सन। कोड़ेयां दे वपारी होन कारण दूर नेड़े दे लुकी उना दे नावातों जानू सन। अनंदपुर गुरुजी पास भी ओ कोड़े विचन आउंदे सन। गुरुकारदा संज प्यार देखके वो गुरुकारदे शर्दालू बन गे। नभी खान ते गनी खान ने गुरुजी ते उना दे नाल आई सिखा ली पोजन तियार किता ते लंगर लेके बाग विच हाजर होई। गुलाबे नू बहुत डर्या होया देखके उना गुरुजी अग्गे बेंती किती। गुरुजी तुसी साड़े नाल साड़े कर चलो। ते सानू सेवा करन दा मोका देवो। साड़े पास रेंदे होई। जिस तरह तुसी सानू करन नू कहोगे असी करांगे। गुरुजी ने उना दी बेंती परवान कर दे होए उना दे कर चलेगे। रात नू जोज पढ़ दे नील बस्तर बनवाएगे। सूरज दी टिक्की निकलन उपर गुरुजी नू नील बस्तर पहना के उच दे पीर बना के इक चारपाई उपर बठाया गया। ओना नाल दे तिन्ना सिंगा ने भी नील पुशा के पहन दे। नभी खान ते गनी खान ने चार पाई दे अगले पावेया दे नाल अपने मुड़े दे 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 ता जो ओ पुछन वाले नुँ जवाब दे सकन। पाई दिया सिंग ने मोरां दे खंबा दी चौर गुरू जी उपर करने शुरू कर देती। पाई तरम सिंग दे मान सिंग ने चार पाई दे पिछले दो पावेया नू मुड़े दे देती। रस्ते विच उच दे पीर दी शिनाखत गुरू जी नू फार्स दी प्राउन वाले मुणशी पीर मुहमद काजी पासों करवाईगी। उन्ना केहा एता कोई अल्ला दा पुझा होया फकीर जापदा है। इसनू दुनिया नाल कोई लगाओ नहीं। इसनू रोक के खुदा दू नरास करना है। इन्ना अपनी मौज विच जिद्धर जंदे हन जान देना चाईदा है। शाही फोज ने काजी दे कहंदा यकीन किता। उन्ना पीर अगए सिजदा किता ते अपनी गलती दे मौफी मंगी। गुरू जीनू उचदे पीर बनाके दोहा प्रावा शाही खत्रेतों बाहर आलमगीर पहुंचा देलता। गुरू जीने दोहा प्रावा नों सेवा के विदा किता इस साक्य विच असी जानेया कि में जालम सरकार दी परवा किते बिना गनी खान ते नभी खान ने गुरु सहाइब दी मदद करके अपना ना सिक इतिहास दे सुनैरी पनिया दे दर्ज करवाया पर जोदों कुछ लोग कें देने कि गुरु गोबिन सिंग जी न गुरु गोबिन सिंग जी दे बापा जोरावर सिंग ते बापा फते सिंग दो छोटे सहफ जादे संग अननदपूर दा किलाग चड़न समे उनना दी उमर सिरफ साथ साल ते पांच साल दी सी रात दे अंदेरे विच सरसा नदी पार करदे हुए छोटे सहफ जादे ते गुरु गोबिन सिंग जी दी माता गुजरी परवार नालों विच्छड गे उनना दे नाल गुरु कारदा रसुया गंगु ब्रह्मन सी गंगु उनना नू अपने बिंड खेडी ले गया सरकारी इनाम लैन दे लालज विच गंगु दा इमान डोल गया ते उसने वट्टा पाप किता तीचे दिन उसने उनना नू पुलिस दे हवाले कार देता सुबा सरहांद नू जदो एनना गृफतारियां दा पता चलेया ता ओ बहुत खुश होया उसने केहा उनना नू पुखे पाने ठंडे बुर्ज विच बंद कार देता जावे ते उनना नू ठंड तो बचनली कोई कपड़ा न देता जावे सुबे दे हुकम आनू साहर उनना नू पुखे रख्या गया ते दुजी सवेर उनना नू सुबे दी केचैरी विच पेश करनली एक सपाही बलान गया पोत्यानू तोरन तो पहलना उनना दी दाती न उनना नू सिख्या दीती के तरम नहीं तयागना पावे सुबा तुसानू किन्नेवी लालच देवे ते किन्नावी डरावे जातम कावे दुवे सहवजादे सिपाही दे नाल सुबे दे केचैरी विच दाखल हो गया उन्हा दोहा ने दोवे हाथ जोड़के किया वाहि गुरुजी का खालसा वाहि गुरुजी की फते एं फते सुनके सुबा कुछ बुलन ही लगया सी कि उस्तों पहला उस्ता वजीर सुच्चा नंद बोल उठिया बच्यों ये मुगल सरकार्द दरबार है अनंद पुर्द दरबार नहीं एथे सुबे नू सिर्चकाना होंता है सहब जादा जोरा वर्सिंग ने उत्तर दिता साटा सिर्फ परमात्मा ते गुरु तो बिना हो और किसे अगे नहीं चुक सकता सुचा नंद नू एक औरा जो आप सुनके सहब जादियां उपर गुसाता बहुत आया पर कर कुछ नसकिया चुप करके बैठ गया सुबा वजीर खानू अपने उपर बहुत पर रुसा सी कि ओ मासूम बच्चेया नू दुनिया दी माया दे लालच विच फसा के मुसलमान बना लवेगा जेडी उस दी बहुत वड़ी जित होवेगी उसने सहब जादिया नू बहुत लालच दिते पर ओ नामन ने अंत विच सुबे ने उन्ना नू पुछेया जे मैं तुसा नू छट देवा तक तुसी बहर जाके की करोगे सहब जादा जोरा वर सिंग ने उत्तर दिता असी वड़े होके सिंग इकठे करके जुलम दे खिलाफ लड़ांगे जोदो तक जुलम दा अंत नहीं होंदा जा असी जुलम दा खात्मा करदे करदे शहीदियां पर आप नहीं कर जांदे जिवे साठे दादा जी ते उन्ना दे सिखाने साठे ली पूरने पाय हन सुच्चा नंद ए सुनके वजीर खान नुपढ कान दा होए केहा इस सापदे बच्चे ने इन्ना दियां सिरियां हुने ही फे दियू वरना वटे होके सानु ही डसंगे ए सुनके सुबे ने उन्ना नुँ खतं करण विच ही अपनी पलाई समझी साथ साल ते पंच साल दे सहब जादेया नुँ उस दे हुकमना काजी तो फत्वा पढ़वा के जिन्दा दिवार विच चिन्वा दिता गया सहब जादेया दे तरम उते बक्के रैना हसल विच सुबे दी एक होर हार सी छोटे सहब जादेया दी शहादत ने सिखा अंदर ऐसा रोज जगाया जो कुछ ही सालना बाद बाबा बंदा सिंग बहादर दी अगवाई विच मुगल सल्तनत दा अंत ते खालसा राज दी स्थापना दा कारण बनिया गुरु गोबिन सिंग जी ने अपने चारे पुतर सिखी दी हमद्रू पचानली वार्द दे उनना ने यकीन सी के सारी सिख संगत उनना दी ही संतान है इन पुतरन के सीस पर वार्द ये सुत चार चार मोए तो क्या हुआ जीवत कई हजार पर जे आज गुरु सहब साटे कार विच अपने सहब जादेयां दे चेहरे देखना चान की यसी दिखा पावाँगे ब्यंत परवार हन जिनना दे बच्चेयां दे सिरां दे केस नहीं ओ किस तरह अपने आपनों गुरु गुबिन सिंग जी दे वारस खवा सकते हन आज जरूरत है मामा नों अपने अंदर माता गुजरी जी वाला जजबा पैदा करन दी अगर मा चाहे तो दुनिया मिच कोई ताकत नहीं जो बच्चेयां नों सिखीतों दूर कर सके शेर महुम्मद खान मलेर कोटले दी रियासत दा नवाब सी वो रबतों बड़ा डरन वाला बंदा सी जिस दिन गुरु गुबिन सिंग जी दे छोटे दो साहिबजादे सुबा सरहांद दी कचैरी विच पेश किते गए सन उस दिन ओवी कचैरी विच हाजर सी उसनों सरहांद दे सुबे वजीर खान ने अपने परा नहर खान दा बदला इना बच्यां उपर जुल्म करके लैनली कहा नहर खान दी मौत गुरु जी दे तीर लगनल होई सी जदों ओ चमकोर दी गड़ी दी कंद टपन दी कोशिश कर रहा सी इस शेर दिल शेर खान ने ना कर देती जदों काजियां ने बच्चेयां नो जिन्दा दिवार विच चिने जान दी सजा सुनाई ताँ ओ जुल्म होंदा देख के बरदास्त ना कर सकया शेर खान ने परी कचैरी विच खड़े होके किया ए बच्चे मासूम हन इना ने तुसादा कुझ नी विगाड़िया ए निर्दोश हन इना नो सजा देना इसलाम दे तरम दे असूला दे खिलाफ है इना दे पिता नल सरकार दा चगड़ा है उसनों तुसी ग्रफदार नहीं कर सके ते नाहीं उसदा कुझ विगाड़ सके हो ओ तुसादी लखादी गिंती विच गस्ती फोज दे हुंदे होई वी एक खुले शेरवांग देश विच चकर कट रहा है उस्ता गुसा इना मासूम बच्चयां उपर कड़ना बैन साफी है सजा सुनान वले काजी ने शेर खान उ उत्तर दिता शेर खान मैं काजी हां ते इसलाम दी शरादी बाबत मैं तेरे नलो वद जानदा हां इना पांजते साथ साल दे मासूम उपर तर्स खाके इना नो दिवार विच जिन्दा चिने जानदी ही सजा दिती है ए सजा इस हालत विच इना ली बहुत कट है शेर खान ने देख लिया कि सुबा वजीर खान उस दी गल नहीं मनदा ता उसने परे दिवान विच वजीर खान दे विरोध करके सबाचों उठके चले गया इस कटना दा पता जदा गुरु गुविन सिंग नो चलेया कि शेर खान ने इस होंदे जुलम दे खिलाफ अवाज उठाई सी ता उनना उस दा शुकराना किता मिलेर कोटले दे नवाब दा राज पारतनों अजादी मिलन तक बरबर काइम रहा उस रियासत दे नवाब ने जदों भी कोई गल्ती किती ता सिक सरदारां रालके उसनों सोद्या पर रियासत उस पास ही रहन दे रहे बाकी आसपास दियां र्यास्तां ते सूबियां दे राजे ते नवाब सदा बदल दे रहे। मलेर कोटले दी र्यासत उपर शेर दिल, शेर खान दी अुलाद ही राज कर दी रहे। आज तक पंजाब विच मुसलमाना दी सब तो वद अबादी मलेर कोटले विच ही है इस साकी तो एस सिख्या लेनी चाहिए दी है कि जुल्म दे खिलाफ अवास चुकन वाले आन वाली नसला वस्ते हमेशां प्रेरना स्रोत साबित हों देने हादा नारा मारन वाले शेर मुहमद खान नुवी हमेशां याद किता जंदर हैगा अनंदपूर दे लम्मे के रेतो बाद जदो गुरु सहेब ते उन्ना दे प्यारे सिख्य सरसा नदी पार कर रहे सां ता सिख्यां दा सारा वहीर खिंड पुंड गया गुरु पादशा तो विछड के कई सिंग अपने करानों चले गए सां उन्ना विच राई सिंग उस्ते दो लड़के महा सिंग ते सीतल सिंग भी शामल सां जदों ए लोग अपने पिंडा मिच पहुंचे ता इन्ना नुँ फिटकारा पैन लगिया माई पागो जहियां विरांगना ने इन्ना लुका नुँ तानने मार मार सोचन ली मजबूर कर देता माई पागो ने होर सियान्या नु नाल लेके जा के रिया ते के हा लो साटे कगरे ते चूडियां पहन लगो ते करा विच इस्तरियां वांग बैठो असी गुरुजी दा साथ देन ली मुगना विरुद जंग विच जान ली ते आ रहा सिंग सोचन लगे कि जदों गुरुजी बिपता विच करे पैसन ता उनना नु करांदी बजाए सत्गुरुजी नु लब के उनना दा साथ देना चाईदा सी कईया नूता हिंज जापया जमेंकी ओनाने गुरु जी नाल बेवफाई किती होवे उत्थे किसे ने हाजर संग्तानों गुरु सहेब दे वड़े सहेब जादियां दी चमकोर विच शहादत अते सरहंद विच माता गुजरी जी दे छोटे सहेब जादियां दी शहीदी इनना सिंगा दी गिंती चाली सी ते माई पाग कोर तालवी सी परस्ते विच इना नू पता लगा कि गुरु जी कांगडा तों कोट को पुरा वल जा चुके हन इस जथे दा मेल गुरु जी नाल रुप्याने दी रोही विच हो गया सुहिये तो पता लगा कि वैरी नेडे पहुँच चुका है गुरु जी ने तीर कमान संबाल ली ते कोडे ते इसवार हो गए ते खिदराने वल चल पे उथे पानी दी टाब सी सिखा ने पानी दी टाब उपर अधकार कर लिया मजे दे सिखवी हूं गुरु सहाब दे मगर मगर तोर पे गुरु सहाब टिबी ते बैठे तीर चलाके वैरियां दे अहू लंदे रहे ते ए सिंग ताब तक तुर्क फो जनू पंचन तो रोक दे रहे ते चाड़ियां विच लुके हुए ही मुगलां दे दंद खटे कर दे रहे इनना भादरां दी अगवाई करन वाले जथेदार महा सिंग सन जो गुरु तो बेमुख होया नू मुड सनमुख बनावन वास्ते गुरु जी पासों अपने गुनाहा दी माफी ले खिदराने दी टाबते पहुँचके दुश्मन दी फोज नाल रान विच जूज रहे सन वजीर खान ने अपनी सेनानों ओदे मुकाबले दे खड़े सिखा दे गोली चलानली केहा जिनना विच उना दा विश्वास सी की गुरु लुक्या होया है सिखा ने बड़ी बीरता नाल हमले दा मुकाबला किता पारी गिम्ती विच आई मुगल फोज दा चाली सिख कितना कुछ जर मुकाबला कर सकते सी औना भाधरां मिच माई पाको वी सी जो बड़ी भाधरी ना लड़ी खिद्राने दी टाब सुक्की होन कारण मुगल सेना ते आस कारण व्यक्ल हो गई वजीर खान दी सेना इतनी तंग हो गई कि अपनी सेना दे मृतक ते जखमियान उत्थे ही छड़ाई ते जंग दे में दान विचों पाज गई शाही फोज दे जान मगरों गुरुजी रन पूमी विच गेडा लॉन लगे जखमी सिंगा दी मरम पट्टी किती गई माई पागो भी जखमी हो गई सी उस दे पाट दे गोली लगी सी उसने हथ विच सांग फड़के वेरियान दा मुकाबला किता सी माई पागो दे प्रात पती इस जंग विच शहादत पागे सांग ओ उस पिछों सारी उमर गुरुजी दे अकाल चलाने तक उनना दी सीवा विच रही जखमिया विच पाई महा सिंग जीवी सांग उनना नो बहुत डुंगे फट लगे सांग बस आखरी दमा उते ही सांग गुरु पाथशादे दर्शन करके उनना दियां अखां अगे सरसा नदीदा दरिश आ गया उस समय सत्गुरां तों अलग हों दी चोब ने व्यकुल कर दिता अपनी कमजोर आवाज विच सत्गुरां पासों सरसा उते विच्डे साथियां वलों मुड मुआफी मंगी बड़ा दर्दनाक दरिश थी गुरु जी ते नाल खडे सिंगां विच विराग दी कांग आ गई पामे सत्गुरु ता समझ दे सां की पाई महा सिंग ते उस्ते साथियां दा सरसा दे किनारे विच्ड़ना हालात दी मजबूरी सी पर महा सिंग जी दी खाहश न वेख दियां सत्गुरु पाथशा बोले महा सिंग बेटा तु मज़े दी सिख़्ी रख ले होरानोवी बक्षा लेया तन सिख़्ी तन खाल सा पाई महा सिंग जी दियां अख़्ां विच खुशी दे हंजु आ गए और ना लम्मा सा लेया ते प्राम त्याग दिते जिस था ए जंग होई उस दा ना मुक्तसर रख्या गया ओदो उस अलाके अंदर पानी दी थुड़ ते फसला दियां वड़ियां कारण वे साख विच संगता दे इकट करने बड़ी उखी कल सी इसलिए मगी दे दिन इस जंग दी याद विच हर साल संगता दा पारी चोड मेला हुंदा है माता पागोन अपनी लसानी पूमी का निबान कारण सदा याद रख्या जावेगा क्योंकि सिखा दी टुटी कुंडाउन ते गुरुना जोड़न वाली ओहो ही सी किसे होर सिख इस्तरी नो उस जितना सतकार नहीं मिलदा पंजाब ते इतिहास वेच उस दा ओ दरजा है जो फरांस ते इतिहास वेच जान आफ आर्क दा आज जरूरत है हर सिख इस्तरी नो माई पागोन तो सेद लें दी ताकि अपने प्रा, पती जा पुत्तर नो सिख्की सिदानता तो पठकन ना देवे जदो वीपिया ने माईपा गोवांग गुरू सिदान ददा चंडा चुक लिया ताद दुनिया दी कोई ताकत सिख्की नो टा नहीं ला सकती गुरू जी चमकौरतों चलके मच्छी वाड़े दी हुन्दे होई सबों की तलवंडी पुझे उस थान नो अजकल दमदमा साहिव केहा जन्दा है उस थान डला चोधरी गुरू जी दी सेवा विच हाजर होया सूबा सरहांदनों जदों गुरू जी दा चोधरी पास होंदा पता चलेया ता उसने चोधरी नो हुकम पेजिया तेरे पास सरकारदा बागी गुरू गुबिल सिंग है उसनों मेरे हवाले करके इनाम हासल करला जे तु मेरा हुकम नहीं मनेंगा ता मैं तेरे उपर चड़ाई करके गुरू देनाल तेनु भी खतम कर देवाँगा चोदरी ने सूबे दी तमकी दी कोई परवाना किती उसने सूबे नू सुनेहा पेश देता मैं गुरू नू कदे वी किसे वी कीमत उपर तेरे हवाले नहीं कर सकता जो कुछ दू करना चोंदा हैं करके देखला अपने मांदे परम दूर करला सूबे दा डर लाके चोदरी ने गुरू जी दी आउपगद किती ते अपने पास रख्या डले नू अपने आदमियां उपर बहुत मांद सी ओ गुरू जी नू अकसर कहनदा रहनदा सी जे मेरे आदमी चमकोर दी गड़ी विच आप दे नाल होंदे ता सूबे दी फोज आप दी हवावलवी न देख सकदी गुरू जी चोदरी नू समझांदे पाई डलेया बहादरी ते शरीर दा तकड़ा होना आदमी दे वक वक गुन हन मोटे ते तकड़े आदमी दा बहादर होना जुरूरी नहीं इस तरह समझांद उपर वी डलेयनू समझ ना पैंदी ते उस दे मानदा पुलेखा दूर ना होंदा डला एवी सोचदा रहनदा गुरूदा साथ जिड़े सिंगां चमकोर दी गड़ी विच दिता ओ मेरे जवानना वरगे सूर में ते बलवान नहीं होने जिस कारण सहवजादे नू गड़ी तो बहार जाके युद विच शहीदियां पाउनिया पैंदा ने डले दे बीरा द की मरदान की परखंदा समा लेंदा एक दिन लहोर तो एक सिंग नवी बनाई बंदूग राम जंगा लेके गुरूजी पास हाजर होया उस समय संगत विच डला ते उस दे कुझ जवान बैठे सन गुरूजी ने डले नू केहा पाई डले असी इस नवी आई बंदूग दा निशाना परखना है कि ये थांसिर बेंदा वी है जाने कोई एक अपना जवान पेज जिस उपर असी इप परख सकी है डले ने अपने नाल बैठे जवाना चुच्चों एक एक नू पुछया पर कोई वी निशाने दी पर खली तेयार न होया सारे वारी वारी ना कर देती गुरु जी ने डले नू कहा अच्छा पाई डले या जे तेरा बहादर सूर्मा अगे नहीं अंदा तों तों ही सामने खड़े हो ता जो असी बंदूग दा निशाना परख के पेट करन वले सिंग नू मान दे सकी है डले ने गुरु जी दे हत विच त्यार बर त्यार उसने उत्तर दिता गुरु जी इस तरह दी अन्याई मोत कौन मरे युद होवेता में तेयार हां जिस विच बहादरे भी दिखाई जा सके गुरु जी ने डले नू कहा जा पाई लंगर विच कोई सिख होएगा उसनू कहा कि तेरे गुरु ने नवे याई बंदूख दा न निशना बन सके डले ने लंगर वल मू करके दूर तो ही गुरु जी दा हुकम सुना दिता जमें उसनू यकीन सी कि कोई भी सिंग इस परकली तियार नहीं होएगा डला देखके हरान हो गया जदो उसनू दो सिंग एक दूजेतों अगे पज्जे यंदे दिखाई दिते डल दे अवाज देन समें लंगर विच दो ही सिंग सनू गुरु जी ने फरमाया मैं ता एक सिकनो निशाने दी परकली सद्या है दोनू नहीं दोहां सिंगां एक अठे ही बीनती किती गुरु जी आपने एक सिंगनों हाजर हों दा हुकम किता सी पर कोई अचेचा ना लेके नह नहीं बुलाया सी गुरु जी आप दा हुकम पहला मैं सुनेया सी इसली मैं हाजर हो गया है बंदूख दा निशाना बनन दा पहला हक मेरा बंदा है गुरु जी ने दोहां नों अग्ये पिछे खड़े करके गोली दोहां दी सिरा उपर दी काट दिती ओ दोने सिंग अडोल खड़े रहे डल्ले ने जदो सिंगा दी ए बहादरी देखी ता उसनों अपने आप उपर दे अपने मोटे ताजे जवाना दी बुजद ली ते शरम आन लगी उसनों समझ भेगी कि गुरु जी नाल चमकोर दी गड़ी विच किस तरह दे बहादर सिंगा ने गुरु जी द जोदरी अपने रसूख ते बहु बल दे परोसे गुरु सहब दी मदद करन करके हंकार विच से पर आज जदों सिख गुरु कार दी इमारता वास्ते पैसे देखे जा लंगर चलाके अपने नादा पथर लगवांदे हन ते पाईजी को नो अरदास विच उचेचा अपना बलवांदे हन ते एवी अभिमानी डल्ले वाकर मन गुरु सहब नू यह जता रहे होन कि गुर्दवारे जह सिखी शायद इन्नाद परोसे ही चल रही है यह सब हंकार दी निशानी है जो गुरु नू नहीं पांदी ओरंग जेव दी मार्च 1707 इस्वी विच मोध तो बाद उसदे प्रावां विच राजगद्दी दी प्राप्ति ली जंग छड़गी बहादर्शा ने गुरु गोबिन सिंग जितों मदद ली गुहार लगाई बहादर्शा अपने सारे प्रावा नालों चंगा अते नेक इ राज़ी हो गए कि तक्त मिलनतों बाद बहादर्शा पंजाब विच हो रहे आम जंता ते जुल्मी राज़दा खात्मा करेगा अते पापी वजीर खान नू सजा दिवाएगा गुरु जी ने पाई तरम सिंग दी अगवाई विच खालसा फोज बहादर्शा दी मदद ली पे जी बहादर्शा दी जित होई अते ओ दिल्ली दे तक्त दे बैठा बहादर्शा गुरु साब नू आगरे मिलिया अते गुरु साहब दा बहुत मान सतकार किता गुरु जी ने उसनू अपना कीता वादा याद करवाया अते बादशा हों दा फर्ज समझां दे पंजाब विच जुमी राजदा अंत करन दी कहा बहादर्शा ने एता फुर्मान जारी कर दिता कि सिखा उते किसी तरह दी कोई रोक डोक ना लगाई जाए पर वजीर खान नू सजा दिवान वास्ते कुझ समा मंगया बहादर्शा नवा नवा तक्त ते बैठा सी ओ अजे वजीर ख अजे वजीर खान वरगे ताकतवार सूबेदार खिलाफ कुझ करन तो चजगदा सी बादशा ने दखन वलनू जाना सी अते उसने गुरु जी नूवी अपने नाल चलन दी बेंती किती गुरु जी उस दी बेंती परवान करके नंदेड वल चाल पे गुरु जी जित्थे वी जान दे आम जनतानों गुरुबानी नल जोर दे अते जोदों वी बादशा नल मुलाकात हों दी उसनों अपना कीता वादा याद करूं दे गुरु जी ने बहादर शानों काफी समा दिता अते समझ लिया कि बादशा दी नया करन दी राजनी तिक इच्छा शक्ती ही न प्रंथ उन्हा ने बहादर शादा साथ छड़ दिता अते उसनों दस दिता जे ओ नया नहीं करेगा ते पंजाब दी जनता खुद नया हासल कर लवेगी स्तारां सो अठ इस्वी विच गुरु जी दी मुलाकात मादो दास पे रागी नल हुई गुरु जी ने उसनों नाटक चेटक छड़ के समाज दे पले वस्ते काम करन दी प्रेरना किती ओ बंदा सिंग बहादर दे नाम नाल जान्या जान लगा गुरु जी ने उस दी काबलियत नों परक के खालसे दा जथेदार था प्या अते पंजाब वल्लु पेज देता बाबा बंदा सिंग बहादर दी अगवाई विच खालसा फोज ने हकूमत तों गिन गिन के बदला लेता वजीर खांदा स्तारां सो दस विच अंत करके सरहंद फते किती अते खालसा राज स्थापत किता इस साखे विच असी समझिया कि गुरु सहाब ने वक्त दे बादशा नों न्या करंदा पूरा समा दिता पर जदों सरकारां बैमान होजान ते जनता नों खुद न्या लेन वस्ते हथे आर चुकने पेंदे ने आज चोरासी कतल्याम नों तिन दहाक्यां तो उपर दा समा हो गया है कई सरकारां बदल चुकी हैं सिख्खानों इगल समझ लेनी चाहिए दी है कि हकूमत दी निया देन दी नाते नियत है अते नाही राजनी तिक इच्छा शक्ती सरहंद दे सूबेदार वजीर खान नो इस गल्दा बड़ा अफसोस सी कि पारी जंग दे बावजूद और गुरु साहब नो नहीं से पकड़ सके है गुरु जी दी बहादर शानल नेड़ता तो और होर वी बहुत दुखी सी और जानदा सी कि गुरु जी बहादर शानल उत्त उस दे खिलाफ कदम चुकनली जोर पा रहे हैं वजीर खान ने दो पठाना नो गुरु जी नो कतल करन दी साज़िश अदीन नंदेडवलनों पेजिया ओ आम सिखा वांग गुरु जी दे रोजान्ना दे दिवाना विच हाजरी परन लगे ते सेवा विच भी हाथवटन द सिख उना नो अपना दो समझन लगे एक रात मुका देख के ओ गुरु जी दे तंबू विच जावडे जिते गुरु जी सो रहे सन अते तनवार नाल कातक वार कर दिता एक पठान नो ता गुरु जी ने जखमी हालत विच भी पार बुला दिता अते दूसरा पजदा होया स सिख दे हतों मारया गया उस अपरंथ गुरु सहाब दे जखमा दा बहुत इलाज किता गया पर जखम गहरे होन कारण ठीक ना हो पाए हुन तक गुरु गोविन सिंग जी ने बबाबा बंदा सिंग बहादर नो जालमा नो सोद्दा नवास्ते पंजाब वलनो पेज देता स गुरु जी ने अपना अंत समा नेडे जान के सारे सिख नो इकठा किता अते हुकम किता कि सिख ने आज तों बाद किसी देतारी नो गुरु नहीं मनना अते गुरियाई जुगो जुग अटल शिरी गुरु गरंद सहाब जीनों सौप दिती सब सिखन को हुकम है गुरु मानियो गरंद गुरु गुबिंद सिंग जी ब्याली साल दी उमर विच साथ अक्तूबर 1708 इस्वी नो जोती जोत समा गए इस साखे विच असी समझेया कि गुरु गरंद सहाब जीनों गुरु मनन लई सिखानों हुकम है पर आज उसे नंदेड अस्थान ते गुरु गरंद सहाब दे बराबर दसम गरंद नाम दे पुस्तक दावी प्रकाशकिता जन्दा है एक गुरु गोविन सिंच दे हुकमा दे खिलाफ दे है ही नाले सिखानों गुरु गरंद सहाब जी दी सच्ची बानी तो तोड़न दी साजश भी है नंदेड ते पटना सहाब दे गुर्दवारा परबंद पुरी तरह नल ब्रामनी ताक्ता दे अदीन आ चुके हैं नंकाना सहाब ते पाकिस्तान दे हुरु गुर्दवारे तां अज पूरी तरह नल सिखान दे कांट्रोल विच आगे हैं अज सिखान दी अरदास सुनी गई है हुन ते सिखानू अरदास करने चाहिए दी है पंजाब अते हिंदोस्तान दे होर गुरद्वारे जो पंथ दोखी राजनीतिक ने तावा अते ब्रामनी ताक्ता दे अधीन हन उना दी सेवा संबालदा दान खालसा जीनो बक्षो ताके गुरु गुरंद साहिब जी दी गुर